Hello and Jai Hind student. Welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani, and now I am sure I am live and you can hear me. हाँ, अगर आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं, मुझे देख पा रहे हैं, तो एक बार मुझे अश्योर कर दीजिए और हम शुरू करने जा रहे हैं calorimetry. हाँ, calorimetry क्या है, क्या है ये शब्द calorimetry और कहां से आया ये टर्म, क्या कहते हैं? <laughs> यही है ये चैप्टर। हाँ, ये फिजिक्स का एक सिंपल छोटा चैप्टर है, हालांकि इस पे न्यूमेरिकल बनता है और आज हम इस पार्ट में पूरा थ्योरी फिनिश करेंगे पहले इसकी, ठीक है। न्यूमेरिकली हम एक बार फिर से चैप्टर वाइज न्यूमेरिकल आपके साथ करेंगे। हाँ, हर एक चैप्टर का न्यूमेरिकल आपके साथ सेपरेटली करेंगे। टॉपिक रहेगा न्यूमेरिकल ऑन calorimetry, ठीक है। तो चलिए, कैलोरी यस एक यूनिट है, एक कॉमन यूनिट है हीट को मेजर करने के लिए, और calorimetry yes quantity of heat के मेजरमेंट को कहते हैं calorimetry. तो ये क्वेश्चन आता है, सर ये हीट आ कहां से रही है बॉडीज में? अब भाई कोई भी बॉडी, यस, हर एक वस्तु जो है, यस, हर एक वस्तु जो बनी है वो बनी है एटम से। हाँ भाई, एटम से बनी है, और एटम आप जानते हैं चाहे सॉलिड हो चाहे लिक्विड हो, सब में क्या करते रहते हैं, रैंडम मोशन करते रहते हैं। सोचिए आप दौड़ रहे हैं, हाँ आप दौड़ रहे हैं, इमेजिन करिए, मुझे दौड़ करके सोच के बताइए, क्या आप वार्म अप हो जाते हैं कि नहीं हो जाते हैं? क्या कहते हैं? जी हाँ, जब आप मोशन में होते हैं, तो जब आप मोशन में होते हैं आपके अंदर होती है एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी। और सोचिए कहीं आप एक पोजीशन पर हैं, कहीं ऊंची जगह पे जाके बैठ गए हैं, हाँ कहीं भी ऊंचाई पे बैठ गए हैं, तो आपके अंदर क्या है, पोटेंशियल एनर्जी। तो ये एनर्जी कहां से आ रही है, ये हीट कहां से आ रही है, यही यही चैप्टर में हमको समझना है। तो जो भी मॉलिक्यूल है वो बना है एटम से, और ये एटम जो है कांस्टेंट मोशन में होते हैं, हमेशा मूव करते रहते हैं। जब मोशन में रहेंगे, मूव करेंगे तो होगी एनर्जी, और ये एनर्जी काइनेटिक और पोटेंशियल के रूप में होती है। नतीजा इनके अंदर होता है टेम्परेचर। ये जो एनर्जी जो इनके अंदर है, यस, जो इनके अंदर है, नाम है इंटरनल एनर्जी। आइए स्टार्ट करते हैं और इसी पॉइंट से समझते हैं। तो जो भी एनर्जी, यस, जो भी एनर्जी किसी मॉलिक्यूल में है, दोनों तरह की एनर्जी होगी, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी होगी। काइनेटिक एनर्जी कहां से आएगी?
दौड़ के मैंने एग्जांपल दिया कि मैं आप दौड़ रहे हैं, यस, जब आप दौड़ के कहीं से आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं, तो आप वार्म अप हो जाते हैं, हीट अप हो जाते हैं, क्योंकि हाँ, energy possessed by body by virtue of its motion, by virtue of its motion is called as kinetic energy और potential energy. The energy possessed by body by virtue of its position और configuration is called as potential energy. तो ये दोनों एनर्जी का सम किसी भी मॉलिक्यूल में होता है और हम इसे कहते हैं इंटरनल एनर्जी। और जो ये इंटरनल एनर्जी किसी भी मॉलिक्यूल में है, हाँ मैंने कहा हर एक मॉलिक्यूल में होगी, यही एनर्जी इसकी क्या बताती है, इसकी थर्मल एनर्जी, अर्थात इसके अंदर मौजूद हीट को बताती है। हाँ, तो ये हर एक बॉडी में है, इंटरनली है। अब आता है क्वेश्चन कि ये बॉडी से हीट एक बॉडी से दूसरे बॉडी में कैसे चले जाती है। तो बेसिक रूल क्या है कि हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में हीट फ्लो होती है, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी में नहीं जाती, कभी भी याद रखिएगा। Heat always flows from hot body to cold body. हाँ, अब पहचानेंगे कैसे कि हॉट बॉडी है कि कोल्ड बॉडी है, यही क्वेश्चन है। तो जो हॉट बॉडी होगी, हाँ, जो हॉट बॉडी होगी उसकी पहचान होगी उसका मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर। कैसे पता करेंगे? उसका टेम्परेचर क्या होगा, हाई होगा। ठीक है, किससे हाई होगा, कोल्ड बॉडी से। एक एग्जांपल मैं पूछ रहा हूं तुम लोग से, बॉडी ए का टेम्परेचर है 50 डिग्री सेंटीग्रेड, बॉडी बी का टेम्परेचर है 70 डिग्री सेंटीग्रेड। मैंने दोनों के टेम्परेचर को सेंटीग्रेड में बताया है। अब आपको बताना है हीट कहां से कहां फ्लो होगी। हाँ, टेल मी, हीट किस बॉडी से किस बॉडी में फ्लो होगी। चलिए अभी आप बने रहिए और मुझे अभी बता सकते हैं अगर समझ में आ गया है, नहीं तो हम आगे अभी आपका कंसेप्ट क्लियर करते हैं फिर से। तो एक हॉट बॉडी बता दिया, जिस बॉडी का टेम्परेचर हाई होगा वो हॉट बॉडी है, has more internal energy than a similar cold body. और एनर्जी कहां से कहां फ्लो करती है, from hot body to cold body. Simple सा रूल है। इसका मतलब है जब आप ठंडी के दिनों में, हाँ ठंडी आ रही है बहुत जल्दी, सुबह अर्ली मॉर्निंग में आप अपने जो आयरन के गेट्स हैं, घर का आयरन का गेट है ना, हाँ, उसको छूते छूते होगे सुबह सुबह ठंडा लगता होगा, बाप रे। और जैसे जैसे ठंडी बढ़ रही है बहुत ठंडा लगता है, मन ही नहीं करता है कि पॉकेट से या, या जो जैकेट से आ, अपना हाथ निकालें। क्या कहते हैं, ठंडी के दिनों में मन नहीं करता है, या तो मन करता है हमेशा ग्लव्स पहने रहें। सच बताइएगा। तो क्या रीज़न एक ही है कि जैसे ही हम किसी कोल्ड ऑब्जेक्ट को छूते हैं, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया कि मैं अपने गेट के, जो घर का जो मेन गेट है उसको छूता हूँ, क्योंकि नॉर्मली मेटल गेट होता है वो, तो हमारी बॉडी से हीट।
हमारी बॉडी से हीट क्या हो रही होती है, लूज हो रही होती है और उस मेटल गेट में चले जाती है। नतीजा, हम हैं हॉट बॉडी, वो है कोल्ड बॉडी। समझ गए ना? इसका रिवर्स बता दूं, इसका रिवर्स क्या है? अगर आपने एक ग्लास ऑफ हॉट मिल्क, हाँ अगर आप हॉट मिल्क पी रहे हैं, यस दूध पी रहे हैं, ग्लास में गर्म दूध है, अगर आपने उसको बाय चांस होल्ड कर लिया, अचानक क्या हो जाता है, आपका हाथ गर्म हो जाता है। तो वहां से क्या हुआ, जो गर्म ग्लास ऑफ मिल्क था उसकी हीट आपके बॉडी में आई, क्योंकि वो आपकी बॉडी से ज्यादा टेम्परेचर है। तो always heat flows from a body with high temperature to body with low temperature. तो आपको जवाब अब मिल चुका है, आंसर होगा heat will flow from B to A. Clear? जिन्होंने लिखा है B to A, a big like for them. तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं और समझते हैं कि हीट तो फ्लो आप समझ गए कि हीट फ्लो है, तो हीट क्या है अब एक डेफिनेशन के मध्य से। तो हीट एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, एनर्जी का एक रूप है जिसमें फ्लो होता है। एनर्जी का एक रूप है, फॉर्म है, टाइप है एनर्जी का जिसमें फ्लो होता है from hot body to cold body. Clear? अब आइए इसी हीट को मेजर करना चाहते हैं, हीट का नंबर जानना चाहते हैं, तो यूज करते हैं calorimetry. और यही आपके इस चैप्टर का नाम है, the quantity, yes the quantity of heat measured is called as calorimetry. आइए, और हीट का यूनिट क्या बताया गया है आपको, एस आई यूनिट याद करना है। SI unit of heat is joule, not calorie. Sir ये जूल कैसे आ गया सर? बता तो रहे हैं हीट है और जूल आ जा रहा है, क्योंकि मैंने बताया हीट क्या है, थर्मल एनर्जी है। कौन सी एनर्जी है? थर्मल। थर्मल तो थर्मल एनर्जी है और एनर्जी का भी यूनिट क्या होता है, जूल होता है। ध्यान दीजिएगा, एनर्जी का एसआई यूनिट क्या होता है, जूल। तो इसीलिए हीट भी एनर्जी है, तो एसआई यूनिट भी क्या होगा, जूल। और अदर यूनिट क्या है, कॉमन यूनिट क्या है, वो है कैलोरी। तो कैलोरी क्या है अब चलिए कैलोरी की डेफिनेशन पढ़ने से पहले एक एग्जांपल से समझा देते हैं। हाँ, एक एग्जांपल समझा देते हैं। लेट्स अज्यूम करते हैं कि आपने क्या लिया, आपने एक फ्लास्क लिया, चलिए एक सॉरी एक बीकर ले लिया आपने, और उस बीकर में, हाँ चलिए, हाँ, चलिए और सिंपल कर देता हूँ। आप लैब में यस जा रहे हैं और आपने यस लैब में क्या कर दिया, एक टेस्ट ट्यूब ले लिया, आसान कर देता हूँ, और उसमें सिर्फ वन ग्राम ऑफ वाटर ले लिया। पानी कितना ले लिया, one gram, one gram of water, ठीक है, वन ग्राम ऑफ वाटर ले लिया। अब इसको क्या करना है, इस वन ग्राम ऑफ वाटर को हमें हीट करना है, इसको हीट करना है, हीट कर देते हैं, ठीक है। ये है बुनसन बर्नर, बुनसन फ्लेम, जिससे हम इसको हीट कर रहे हैं। तो अभी इसका टेम्परेचर कितना है, लेट्स अज्यूम कि इसका टेम्परेचर है, हाँ लेट्स अज्यूम अभी रूम टेम्परेचर है 20 डिग्री। मैं एग्जांपल ले रहा हूं, इस समय करंट टेम्परेचर है 20 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसको हीट करेंगे, इस वाटर को हीट करेंगे, 1 ग्राम वाटर लेना है, ध्यान दीजिएगा। और जितनी हीट हमने दी कि टेम्परेचर क्या हो जाए, इसका टेम्परेचर अब हो जाए 21 डिग्री। सिर्फ कितना डिग्री राइज किया टेम्परेचर, 1 डिग्री। 1 डिग्री राइज कितना कराना है, 1 डिग्री। तो 1 डिग्री राइज इन टेम्परेचर करने में हमने जितनी हीट दी, इसी को कहते हैं 1 कैलोरी। डेफिनेशन बन गई, द अमाउंट ऑफ हीट, हाँ मेरे साथ, the amount of heat required to raise the temperature of water through 1 degree centigrade is called as calorie. ध्यान देंगे तो कैलोरी के लिए, कैलोरी के लिए मैंने कहा हम लोग भी अपने जो खाना खा रहे हैं, डाइट खा रहे हैं, कैलोरी कॉन्शियस हो जा रहे हैं। हाँ, ये देख रहे हैं कि हम कितना कैलोरी खा रहे हैं, क्योंकि वो कैलोरी क्या होनी चाहिए, बर्न भी होनी चाहिए। हाँ भाई, वो भी एक कैलोरी है, वो मेजरमेंट ऑफ क्या है, फूड से निकली एनर्जी। एनर्जी याद करिए, मैंने बताया एनर्जी का यूनिट है, तो फूड से जो निकली एनर्जी है उसको मेजर करता है कैलोरी। उसी तरह से हीट की निकली एनर्जी है कैलोरी। चलिए डेफिनेशन एक बार और देख लेते हैं। The amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water through 1 degree centigrade is called as 1 calorie. And 1 calorie की वैल्यू अगर मुझे जूल में कन्वर्ट करनी हो, ऐसा यूनिट में कन्वर्ट करनी हो, तो 4.2 जूल। इसका मतलब है एक जूल 4.2 जूल के बराबर है। चलिए अब आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जूल बड़ा है कि कैलोरी? हाँ हाँ, which is bigger unit, joule और कैलोरी? हाँ अभी अभी बताओ, लाइव हो मेरे साथ तो बताओ, विच, यस, कैलोरी और joule, which is a bigger unit, कौन बड़ा यूनिट है? चलिए आगे बढ़ते हैं और एक शब्द आता है हीट के बाद आता है अगला शब्द टेम्परेचर। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, हीट और टेम्परेचर सबको एक समझ लेते हैं। क्या आपको लगता है दोनों सेम है? जवाब है एब्सोल्युटली नहीं, जी नहीं। टेम्परेचर वो मेजर है जो बताता है डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस ऑफ बॉडी। हाँ भाई, आपने किसी का सर, फोरहेड ये छुआ, बोला अरे तुमको तो बुखार है, तो आपको कैसे पता चला बुखार है? क्योंकि जरूर उस व्यक्ति का जिसका आपने हेड टच किया है, जिसका आपने फोरहेड पे हाथ रखा है, उसका टेम्परेचर आपकी बॉडी से ज्यादा है, तभी तो आपने कहा उसको फीवर है। क्या कहते हैं? तो टेम्परेचर मेजर करता है।
मेजर करता है कि बॉडी हाउ हॉट है या हाउ कोल्ड है। तो मेजर बताता है टेम्परेचर, ठीक है। हॉट बॉडी होगी तो मैंने पहले ही बताया हॉट बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा होता है, कोल्ड बॉडी का टेम्परेचर रिलेटिवली कम होता है। तो what is temperature? Temperature is degree of hotness और कोल्डनेस ऑफ बॉडी। बॉडी का हॉटनेस और कोल्डनेस बताता है, या एक अच्छा शब्द है thermal state of the body बताता है। कौन सा स्टेट? थर्मल। थर्मल मतलब हीट, ठीक है। मैंने बताया था हर बॉडी के अंदर हीट है, तो thermal state of the body बताता है। ये बताता है direction of flow of heat कहां होगी। अगर दो बॉडीज को कांटेक्ट में लाया जाए, बॉडी ए बॉडी बी अगर कांटेक्ट में है, बॉडी ए का temperature once again 50 degree centigrade है और बॉडी बी का टेम्परेचर है 70 डिग्री सेंटीग्रेड, तो बॉडी बी से हीट फ्लो करेगी बॉडी ए की तरफ। तो ये टेम्परेचर ना होता, ये टेम्परेचर ना पता होता तो, तो पता करना मुश्किल होता कि फ्लो ऑफ हीट कहां होगी। तो ये बताता है direction of flow of heat. कौन? टेम्परेचर है तो आसान है बता पाना। इसीलिए मैंने कहा आपका कोई फ्रेंड, आपका कोई फैमिली मेंबर बीमार है, आपको पता चल जाता है। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी की हीट आपके बॉडी पे आ रही है, इसीलिए आप बता देते हो अरे तुम्हें तो बुखार है, समझ गया ना, ये पता चल जाता है। आइए आ, कैसे जाने कि टेम्परेचर को, यस बॉडी तो मैंने बताया हॉटनेस और कोल्डनेस बताती है, तो हम मेजर किस चीज में करते हैं, किस यूनिट में करते हैं? तो बॉडी का टेम्परेचर हम केल्विन में मेजर करते हैं। नहीं सर, हम लोग तो केल्विन में मेजर नहीं करते हैं। देखिए केल्विन एसआई यूनिट है, क्या एसआई यूनिट है, पर नॉर्मल मैं और आप जो टेम्परेचर यूज करते हैं मेजर करने के लिए, हाँ जो घर में आपके थर्मोमीटर है, क्या आप जानते हैं आपके घर में जो थर्मोमीटर है वो केल्विन में नहीं मेजर करता है, वो मेजर करता है या तो डिग्री सेंटीग्रेड में या फ़ारेनहाइट में। हाँ जरा अपने घर का थर्मोमीटर लाके जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। आपके घर के थर्मोमीटर में या लिखा होगा, या तो सेल्सियस लिखा होगा जिसको सेंटीग्रेड कह रहा हूं, या फ़ारेनहाइट एफ। तो हमारे पास जो कॉमन मेजरमेंट है वो इन दोनों में है, पर लैब के ये सारे प्रैक्टिकल और बाकी सारे न्यूमेरिकल्स जो हैं वो एसआई यूनिट में ही मेजर होते हैं। टेम्परेचर को हम ये कॉमन लाइफ में यूज करते हैं सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट, ठीक है। और वैसे मैंने बता दिया एसआई यूनिट है केल्विन, हाँ सेल केल्विन एक साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है। और ये रहा केल्विन से सेंटीग्रेड में चेंज करने का फॉर्मूला। अगर आपके पास सेंटीग्रेड में टेम्परेचर दिया हुआ है, ये लिखा है टेम्परेचर इन सेंटीग्रेड, बस आप उसमें 273 प्लस कर दीजिए, वो केल्विन में चेंज हो जाएगा। नहीं समझ में आया? एक एग्जांपल देता हूं।
जैसे किसी बॉडी का टेम्परेचर, हाँ टेम्परेचर ऑफ ए कितना दिया मैंने आपको, 50 डिग्री सेंटीग्रेड दे दिया। तो मुझे सर चाहिए, इसका टेम्परेचर चाहिए केल्विन में, तो मैंने कहा बहुत आसान है, केल्विन में चेंज करना है तो 50 डिग्री प्लस 273 ऐड कर दो। हाँ बस सिंपली क्या करना है, 273 ऐड करना है, जो आंसर आएगा वो केल्विन हो जाएगा। हमारे केस में आंसर आ जाएगा 323 केल्विन। याद रखिएगा केल्विन में जो निशान है के लिखेंगे सिंबल में और डिग्री का निशान नहीं होगा। समझ गए, क्लियर है? तो टेम्परेचर इन केल्विन बनाना, टेम्परेचर टी इन केल्विन बनाना बहुत आसान है। बस सेंटीग्रेड में क्या करेंगे, 273 प्लस कर देंगे और उल्टा कर सकते हैं, केल्विन दिया है और सेंटीग्रेड बनाना है तो, तो माइनस two hundred seventy three degree. Clear है पक्का? आगे बढ़ जाता हूं। Factors affecting the quantity of heat. किसी बॉडी का हीट, यस, अगर किसी बॉडी में हीट है तो वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करती है? तो हीट डिपेंड करती है तीन फैक्टर्स पे। बॉडी पे हीट कितनी है, उसकी क्वांटिटी ऑफ हीट कितनी है, वो तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। पहला है मास ऑफ द बॉडी, दूसरा है बॉडी में टेम्परेचर कितना है, और तीसरा और आखिरी पॉइंट है बॉडी का मटेरियल क्या है। तीन चीज़ पे डिपेंड करती है, एक एक करके। अब आता है पहला पॉइंट मास पे। मास पे कैसे डिपेंड करती है? तो ये रहा सिंबल हीट का, क्यू है सिंबल फॉर हीट और एम जो है वो सिंबल फॉर मास है। तो क्या शो करना चाहते हैं यहाँ पर, ये जो सिंबल बना हुआ है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो हीट जो बॉडी में हीट है वो किसके प्रोपोर्शनल है, directly proportional to the mass है। इसका मतलब है मास ज्यादा होगा हीट ज्यादा होगी, मास कम होगा हीट कम होगी। अरे भाई बताया तो था कि बॉडी किससे बनी है, एटम से बनी है, मॉलिक्यूल से बनी है, और मॉलिक्यूल्स रैंडम मोशन में होते हैं और उनके अंदर होता है इंटरनल एनर्जी, याद है? और sum total of internal energy को कहते हैं थर्मल स्टेट। ठीक है, तो बॉडी का मास ज्यादा होगा तो उसके अंदर ज्यादा हीट एनर्जी होगी। क्लियर? प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब अगर हीट बढ़ेगी तो मास बढ़ेगा तो हीट बढ़ेगी। ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और हीट एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? हीट एनर्जी डिपेंड करती है टेम्परेचर पर। हाँ, directly proportional to the rise in temperature. अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा इंक्रीज कर देंगे, राइज कर देंगे, तो उस बॉडी में ज्यादा हीट आ जाएगी। मतलब इंक्रीज जितना ज्यादा करेंगे टेम्परेचर उतना ज्यादा हीट बॉडी में हो जाएगी। एंड लास्ट तीसरा point, the amount of heat also depends upon the substance. Substance मतलब वह वस्तु किस चीज से बनी है, उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या है।
सब्सटेंस यहाँ पे मतलब है कि वह मटेरियल कैसा है, उसकी हीट एब्जॉर्ब करने की क्षमता कितनी है। अगेन इस पे भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितना हाई स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होगी उतना ज़्यादा हीट वो बॉडी एब्जॉर्ब कर पाएगी। ठीक है, तो फॉर्मूला बन जाएगा इन तीनों से। यहाँ पहले लिया m that is mass, यहाँ लिया delta T that is rise in temperature या चेंज इन टेम्परेचर, और यहाँ लिया symbol small c that is specific heat capacity. तो अब फॉर्मूला बन गया Q is equal to M C delta T. Important formula है। Q stands for heat, C stands for specific heat capacity, M mass of the body and delta T stands for rise या चेंज इन टेम्परेचर। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तीनों चीज से, मास से, चेंज इन टेम्परेचर से और मटेरियल से, स्पेसिफिक हीट से, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। याद रखिएगा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी एक कांस्टेंट वैल्यू होती है। हाँ, एक कांस्टेंट वैल्यू होती है, कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू होती है। जैसे मैं आपसे पूछूं कि प्योर वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, तो आप कहेंगे सर बहुत सिंपल है, 100 डिग्री में प्योर वाटर बॉईल कर जाता है। तो ये बॉइलिंग पॉइंट पानी का 100 डिग्री ही रहेगा। जी 100 डिग्री ही रहेगा अगर ये पानी प्योर है तो। अब आप पानी का बॉइलिंग पॉइंट जैसे बता रहे हैं 100 डिग्री है, वैसे ही स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी भी होती है। पानी की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी अगर एक मैं बता दूं 4200 जूल है, तो ये इतनी ही रहेगी। समझ गए क्या है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी? क्या होता है? एक कांस्टेंट होता है, एक कांस्टेंट वैल्यू होती है किसी सब्सटेंस की। ये किसी सब्सटेंस का कैरेक्टरिस्टिक होता है, अर्थात it will not change from other substance. दूसरे सब्सटेंस की कैरेक्टरिस्टिक जो हीट कैपेसिटी होगी वो अलग होगी। समझ गए? आइए अब समझते हैं हीट कैपेसिटी क्या होती है। बस कैलोरी की डेफिनेशन याद कर लो, कैलोरी की डेफिनेशन याद कर लोगे तो ये, ये डेफिनेशन और याद आसानी से हो जाएगी। कैलोरी मैंने इसीलिए दिखाया, calorie is amount of heat required to raise the temperature of water through 1 degree centigrade is called as. जल्दी हो गया? हाँ जल्दी हो गया, तो आपको भी ऐसे ही याद करना है। यस, एकदम एकदम जुबान पे होनी चाहिए डेफिनेशन। तो the amount of heat required to raise the temperature of a body by 1 degree. बस वहां पर मैंने कहा था वाटर, यहां पे कह रहा हूं क्या, बॉडी। तो कोई भी बॉडी का टेम्परेचर अगर रेज कर दें, इंक्रीज कर दें 1 डिग्री से, तो वो बन जाएगा heat, heat capacity. Heat capacity का सिंबल देखिए, सी पे बार लगा हुआ है, देखिए सी पे बार लगा हुआ है या सी डैश लगा हुआ है कहें, तो C bar is amount of heat upon rise in temperature. ये रहा इसका फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है? C bar that is heat capacity is equal to amount of heat, heat का सिंबल है Q और नीचे है rise in temperature, change in temperature, तो डेल्टा T। जब हम C that is heat capacity की बात करते हैं, सिंबल क्या है? ये C का बार। हीट कैपेसिटी की बात करते हैं तो मेजर करते हैं जूल में, यस, हीट को मेजर करते हैं जूल में और टेम्परेचर को मेजर करते हैं केल्विन में। तो आप इसको जूल पर केल्विन बोल सकते हैं या जूल पर सेल्सियस या सेंटीग्रेड भी कर सकते हैं, पर क्योंकि एसआई यूनिट बताना है तो आप सेल्सियस मत लिखिएगा, केल्विन लिखिएगा। तो ये रहा इसका एसआई यूनिट जूल पर केल्विन। कहां से आया समझ गए ना? जूल हीट के लिए है और केल्विन किसके लिए है? राइज इन टेम्परेचर के लिए। क्लियर? ये तो हो गया हीट कैपेसिटी। अब इसी में है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। ये स्पेसिफिक आ जाएगा तो एक वर्ड और बढ़ जाएगा, दैट इज मास, एक स्पेसिफिक मास आ जाएगा। तो डेफिनेशन ऑलमोस्ट सेम है, डेफिनेशन ऑलमोस्ट सेम है। Amount of heat required to raise the temperature, यहां तक तो सेम है, बस क्या वर्ड आ गया, एक यूनिट मास आ गया। तो amount of heat required to raise the temperature of a unit mass of body by 1 degree. एक कीवर्ड जुड़ गया स्पेसिफिक वर्ड की वजह से। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी मैंने बताया एक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी होती है, एक निश्चित प्रॉपर्टी होती है किसी एक एलिमेंट की जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है। जैसे मैंने कहा वाटर की जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, कॉपर की जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, वो अलग-अलग जैसे होती है, वही एक बार बता दिया वही हर बार कांस्टेंट रहेगी। तो ये रहा सिंबल, इसका सिंबल है स्मॉल सी, छोटा सी है ये, कैपिटल सी नहीं है, स्मॉल सी है। तो C is equal to amount of heat upon rise in temperature into mass. या सिंबल से देखिए small C that is specific heat capacity का फॉर्मूला हो जाएगा Q अपॉन डेल्टा T, तो पहले भी लिखा था, यहां तक तो आपने पहले लिखा था, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अब किससे, इनटू मास, क्योंकि स्पेसिफिक वर्ड है ये, स्पेसिफिक में ये जो मास है यही वर्ड इसको क्या बना रहा है, हीट को स्पेसिफिक हीट का बना रहा है। डेफिनेशन में भी देखेंगे तो क्या बढ़ जा रहा है, यूनिट मास बस एड ऑन हो जा रहा है, बाकी सब सेम है। क्लियर है? अब इसका यूनिट मुझे बताना है। हाँ, इसका एसआई यूनिट कैसे होगा, वन, यस, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का यूनिट मास क्या होगा। तो हमने डिस्कस किया कि हीट का मास एसआई यूनिट था जूल, डेल्टा टी का आप यूज करेंगे 1 केल्विन और मास के लिए यूज करेंगे 1 किलोग्राम। तो अब आपके पास बन गया, क्या बन गया formula, joule, yes, J joule per kelvin और पर किलोग्राम। क्या लगाना है दोनों में? पर पर लगाना है। अब या तो आप स्लैश लगा दीजिए या माइनस वन लिख दीजिए, बात एक ही है, ठीक है। तो जूल पर केल्विन ये ऊपर है माइनस वन, ठीक है, ऊपर है, और पर किलोग्राम ऊपर है, पावर में लगा हुआ है, क्योंकि ये पर को इंडिकेट करता है, डिनोमिनेटर को इंडिकेट करता है, नीचे है ना ये, ये केल्विन और किलोग्राम नीचे है, इसीलिए अपॉन पर, ठीक है। आइए क्या रिलेशन है समझते हैं एसआई यूनिट में of specific heat capacity and heat capacity. क्या कोई रिलेशन है दोनों में? हाँ भाई रिलेशन है ना। कैसे बना रिलेशन? आइए पहले इस रिलेशन को बनाने से पहले मैं आपको एक बार और दिखा दूं। तो अभी आपने देखा, यस, एक बार फिर से देखिए ये फॉर्मूला, क्योंकि इस पे बेस न्यूमेरिकल रहेगा। Heat capacity is equal to Q upon delta T, एक ये फॉर्मूला देखा आपने। दूसरा फॉर्मूला देखा specific heat capacity is equal to Q upon delta T into mass, यही था फॉर्मूला। अब मैं क्या करना चाहता हूं, दोनों में रिलेशन देखना चाहता हूं। तो रिलेशन करना है तो कोई दिक्कत नहीं है। जहां ये लिखा है, क्या लिखा है, Q अपॉन डेल्टा टी, यहां लिखा है Q अपॉन डेल्टा टी, क्या इसके बदले हम सी बार लगा सकते हैं? जरूर लगा सकते हैं। तो फॉर्मूला क्या बन गया, ये स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो कि ये है, और इसके बदले लगा देंगे क्या, Heat capacity upon mass. Formula बन सकता है हीट कैपेसिटी अपॉन मास, जरूर बन सकता है हीट कैपेसिटी अपॉन मास। और अब इसको क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, तो फॉर्मूला बन जाएगा, हाँ, हीट कैपेसिटी का फॉर्मूला बन गया हीट कैपेसिटी जो कि सी बार होता है is specific heat capacity into mass. Clear है? ये है आपका relation. What is the relation now? Heat capacity जो कि मैंने बताया सी बार होता है, वो multiplied by mass multiplied by specific heat capacity. यही था ना हमने फॉर्मूला लिखा है। कैसे बन गया फॉर्मूला, समझ में आया? ये ध्यान दिया आपने, पहले ये दोनों फॉर्मूले आने चाहिए आपको, उसके बाद ही आप रिलेशन बता सकते हैं। चलिए और क्या याद करना है आपको, specific heat capacity of water याद कर लेना है। ये नंबर याद कर लेना जरूरी है क्योंकि ये आपको कई जगह यूज करने आएगा। इसका मतलब है एक किलोग्राम, ध्यान से सुनिएगा, एक किलोग्राम पानी को हीट करने के लिए, एक किलोग्राम पानी को सिर्फ, आइए यहां दिखाता हूं, फिर से दिखाता हूं। ये नंबर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी जरूरत पड़ने वाली है। इसी को फिर से देखिए, यहां पर मैं दिखाना चाहता हूं कि अगर हमारे पास एक किलोग्राम ऑफ वाटर हो, अगर कितना मैंने कहा वन किलोग्राम, क्या कह रहे हैं, वन किलोग्राम ऑफ वाटर यहां ले लिया हमने। पानी कितना लिया हम लोग ने इसमें, पानी ले लिया एक किलोग्राम, ठीक है। और एक किलोग्राम मास पानी लेने पर हीट करेंगे अगर, तो कितना 4200 जूल पर किलोग्राम पर केल्विन। मतलब एक डिग्री टेम्परेचर राइज करने के लिए इसका, इसका टेम्परेचर, इस पानी का एक डिग्री टेम्परेचर राइज करने के लिए, हाँ मैंने एग्जांपल दिया, पानी का टेम्परेचर 20 है, 21 बनाने के लिए, ठीक है, न्यू टेम्परेचर कितना है इसका हीट करने के बाद, न्यू टेम्परेचर 21, एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कितना पड़ना पड़ रहा है, 4200 जूल की हीट देनी पड़ रही है, समझ गए। और ये हाईएस्ट है, water has highest specific heat capacity, समझ गए। ये बहुत काम आने वाला है आगे, हम इस पे आगे बहुत सारे एस यूज करने जाने वाले हैं इसके लिए, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, इस नंबर को बहुत पूछूँगा मैं। आते हैं इस इंस्ट्रूमेंट को ध्यान से देखते हैं, आपके स्क्रीन पे एक इंस्ट्रूमेंट दिखाई दे रहा होगा आपको, इसका नाम है calorimeter. तो क्या करता है calorimeter? यही प्रूव करने के काम आता है, मेजरमेंट ऑफ हीट जानने के काम आता है। थोड़ा ध्यान से देखिए, calorimeter आपको जो इंस्ट्रूमेंट दिखाई दे रहा है वो एक थिन, एक थिन कॉपर वेसल है। ध्यान से देखिए, अंदर एक कॉपर वेसल है, ये बहुत ही थिन शीट ऑफ कॉपर से बना है। मैं थोड़ा रेड कलर से इसको हाईलाइट कर रहा हूँ। ये एक कॉपर वेसल है, कॉपर का बना वेसल है, और इसके ऊपर एक वूल, यस वूल रखा गया है। वूल इसने रखा है ताकि इसका हीट लॉस ना हो, यस कॉपर से हीट लॉस या ना हो। वूल क्या है? बैड कंडक्टर, आप जानते हैं, इंसुलेटर है, इसीलिए लगाया गया है। और ऊपर क्या क्या लगाया गया है? वुडन लिड लगाई गई है, again heat loss by convection ना हो, क्या हीट लॉस बाय वेपर बन के, भाप बन के ना हो, इसलिए लगाया गया है। ये व्हील वूल क्या कर रहा है? हीट लॉस बाय कंडक्शन रोक रहा है, और ये जो वुडन लिड है वो हीट लॉस बाय कन्वेक्शन रोक रहा है। और ऊपर से इसको बंद कर दिया गया है, ठीक है, चारों तरफ से पैक कर दिया गया है और डार्क रखा गया है इसको रेडिएशन, मतलब हर तरह से हीट लॉस इसको बचाना है। तो जो भी बॉडी इसके अंदर पुट करेंगे, यस लेट्स अज्यूम इसके अंदर वाटर पुट कर देते हैं। क्या मैंने कहा? इसके अंदर हम लोग वाटर पुट कर देते हैं। जब इसमें वाटर पुट कर देंगे, एग्जाम्पल दे रहा हूं, इसमें वाटर पुट कर देंगे at a room temperature, temperature है let's assume 20 degree centigrade, water है इस पे 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे। अब दूसरी कोई बॉडी, यस अज्यूम करते हैं एक कॉपर, कॉपर का बॉल है मेरे पास, copper ball, copper ball at 50 degree centigrade इसमें ऐड कर देंगे। तो जैसे ही इसमें कॉपर बॉल ऐड करेंगे, ये रहा कॉपर बॉल, एक हॉट कॉपर बॉल इसमें छोड़ दे रहे हैं। तो ये कॉपर बॉल जब जाएगा इसके अंदर, हीटेड कॉपर बॉल जाएगा इसके अंदर, तो क्या करेगा, अपनी हीट लूज करेगा।
ये हीट लूज करेगा और वाटर हीट गेन करेगा। इसी प्रिंसिपल को ये क्या करता है, बताता है। क्या बताता है ये कैलोरीमीटर? कैलोरीमीटर बताता है कि एक इंस्ट्रूमेंट है कि एक बॉडी जो हीट लूज कर रही है वो equal to the another body that heat gain कर रही है। ये इसका प्रिंसिपल है और इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल बनता है। क्या है प्रिंसिपल ऑफ मिक्सचर या प्रिंसिपल ऑफ calorimetry? कि heat energy loss by a hot body, हमेशा जो हाई टेम्परेचर वाली बॉडी होगी, मेरे केस में हाई टेम्परेचर वाली बॉडी कौन सी है, ये बॉडी है, ये है हॉट बॉडी। कैसे मालूम चला? मैंने बताया टेम्परेचर क्या दिख रहा है 50, और ये वाटर क्या है, ये है कोल्ड बॉडी। तो हमेशा हॉट बॉडी क्या करेगी, हीट लूज करेगी, और कोल्ड बॉडी क्या करेगी, हीट गेन करेगी। फ्लो ऑफ हीट मैंने हमेशा बताया था। तो जितना ये लूज करेगी, जितना ये हीट लूज करेगी, उतना ही ये बॉडी क्या करेगी, हीट गेन करेगी। इसीलिए ये बनाया गया है कैलोरीमीटर। क्लियर है, राइट? आगे बढ़ जाएं। कुछ फिनोमिनास, कुछ नेचर में होने वाले चेंजेस जो पानी या हीट कैपेसिटी पे डिपेंड करते हैं। Consequences of high specific heat capacity of water. पानी बहुत कमाल की वस्तु है, सोच लीजिए हमारे प्लेनेट पे है तो कितना हमारे लिए काम कर रही है। तो सबसे पहला है पानी जो समुद्र के आसपास है, समुद्र में है, मतलब आसपास नहीं समुद्र में है, तो उसकी वजह से जितने भी सी शोर के इलाके हैं, कितने लोग मेरे सुपरस्टार्स इस समय ऐसे हैं जो कोस्टल एरिया पे हैं, हाँ, जिनका जो अभी मेरे साथ लाइव बैठे हैं वो हो सकता है कोलकाता में हो, हो सकता है चेन्नई में हो, हाँ, जो कोस्टल टाउन के मेरे सुपरस्टार्स होंगे उन्हें बहुत अच्छे से अनुभव होगा कि वहाँ पे टेम्परेचर मॉडरेट रहता है, गर्मी में बहुत गर्मी नहीं होती है और सर्दी में बहुत सर्दी नहीं पड़ती है। तो क्या कारण है इसका? तो इसका कारण ये समुद्र में मौजूद पानी है। जो समुद्र में वाटर है, जैसे ओशन वाटर है, उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बहुत हाई है। तो वाटर क्या करता है, जैसे जब मान लीजिए इमेजिन करिए समर चल रहा है अभी, इमेजिन करिए समर चल रहा है और खूब हीट पड़ रही है, खूब गर्मी पड़ रही है, पानी क्या करता है, हीट एब्जॉर्ब कर लेता है और अपना टेम्परेचर बहुत स्लोली राइज करता है। अपने वन डिग्री टेम्परेचर को राइज करने के लिए 4200 क्या करता है, joule of heat energy absorb कर लेता है। अर्थात पानी धीरे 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 गर्म होता है, जबकि लैंड जो है वो जल्दी गर्म हो जाती है, उसकी हीट कैपेसिटी क्या है, बहुत बहुत लो है। समझ गया ना? तो पानी की हाई हीट कैपेसिटी की वजह से it takes lot of time, बहुत सारी वो हीट एब्जॉर्ब तो कर लेता है पर जल्दी क्या होता है, अपना टेम्परेचर राइज नहीं करता है। जबकि जो हीट एनर्जी जो हीट एनर्जी उसको चाहिए, ठीक है, अपना टेम्परेचर रेस करने के लिए, वो बहुत बहुत ज़्यादा चाहिए। कितना चाहिए? अप्रॉक्सीमेटली 5 टाइम्स ज़्यादा चाहिए जो कि उसको लैंड में चाहिए होती है। नतीजा, लैंड से ज़्यादा वो क्या करता है, हीट एब्जॉर्ब कर लेता है और लैंड को ठंडा छोड़ देता है। क्योंकि लैंड को, यस, लैंड क्या करती है, अपनी जो हॉट है, जैसे जो गर्मी है, वो रिलीज कर देती है, वो रिलीज कर देती है और उसकी जो वार्म एयर होती है वो ओशन की तरफ, वाटर की तरफ चले जाती है। नतीजा क्या होता है, जो कोल्ड एयर होती है वो सी से लैंड आ जाती है, मॉडरेट इफेक्ट। इसका ठीक रिवर्स होने वाला होता है, ठीक रिवर्स होने वाला होता है जब, जब ठंडी पड़ रही होती। तो इस तरह से क्या होता है, हाँ ये बहुत बार आपने जूनियर क्लासेस में पढ़ा होगा, लैंड ब्रीज सी ब्रीज पढ़ा था, तो लॉजिक यही है, फिर से लॉजिक बस यही है, high specific heat capacity of water. अब आता है हॉट वाटर बॉटल्स। कुछ लोग अपने को सिकाई, you know सिकाई क्या होता है, हाँ कभी किसी को पीठ में पेन होता है, बैक में पेन होता है, तो वो लोग एक बॉटल रखते हैं। हाँ अक्सर वो बॉटल जो होती है वो रबड़ बॉटल होती है, उसमें गर्म पानी डाल देते हैं और उससे क्या करते हैं, जहाँ पे आ, यस पीठ में दर्द हो रहा होता है वहाँ पे उस गर्म वाटर बॉटल को, यस वार्म वाटर बॉटल से अपने शरीर के बदन की सिकाई करते हैं। सर पानी ही क्यों यूज़ करते हैं उसमें? हाँ क्या कीवर्ड है सिकाई ही, मैं तो हिंदी वर्ड्स का सिकाई जानता हूँ। हाँ सिकाई मतलब समझ गए ना, गर्म से अपने आप को सेक लेना, जहाँ सूजन हो रही है, जहाँ यहाँ पे कहीं पीठ में दर्द हो रहा है, तो उसे कहते हैं फॉर्मेंटेशन। क्या वर्ड है? फॉर्मेंटेशन। किसका यूज कर रहे हैं? हॉट वाटर बॉटल का। पानी ही क्यों यूज करते हैं? फिर रीजन वही है, पानी क्या करता है, जल्दी कूल नहीं होता है। वाटर एक बार गर्म हो गया तो जल्दी ठंडा नहीं होता है, क्योंकि ठंडा होने में भी उसको बहुत सारी क्या चाहिए, हीट लूज करनी है। और आपको यस जिसको सिकाई करनी है वो उसको अपनी हीट एनर्जी देता रहता है, लंबे समय तक उसकी बॉडी को क्या करता है, हीट एनर्जी देता रहता है। दैट इज वाई, समझ गया ना। तो हॉट वाटर बॉटल में हम लोग क्या करते हैं, इसीलिए फॉर्मेंटेशन में यूज करते हैं। अब पानी को कूलेंट के रूप में कार्स या हमारी जो गाड़ियां हैं बड़ी, जैसे फोर व्हीलर स्पेशली गाड़ियां, ट्रक व्रक की बात भी कर रहा हूं, उनके इंजन पार्ट बहुत गर्म हो जाते हैं, बहुत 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 हीट रिलीज करते हैं। तो उनको ठंडा करने के लिए उनके पास क्या होता है, पाइप्स के थ्रू पानी छोड़ दिया जाता है। इंजन पार्ट्स को पानी देकर इंटरनली, आपको हाथ से नहीं देना है, यस उसके अंदर लगा है रेडिएटर। क्या चीज लगा है? रेडिएटर। वो ये काम करता है। क्या करते हैं? कूलेंट कर देते हैं, कूल कर देते हैं, वरना क्या हो जाएगा, आपकी कार या आपकी गाड़ी काम नहीं करेगी। तो क्या करते हैं, वाटर थ्रू पाइप्स से heated part of the machines को क्या करते हैं, ठंडा करते हैं। ठीक है, पानी उनकी हीट एब्जॉर्ब भी कर लेता है और अपने आप को क्या करता है, बहुत टेम्परेचर राइज भी नहीं करता है। नतीजा क्या होता है, आपका इंजन ठंडा हो जाता है। हाँ, क्यों पानी को ही क्यों यूज करते हैं? तो अगेन लॉजिक सेम है बार बार, because of high specific heat capacity.
समझ गए ना? इसीलिए कारों में क्या लगा होता है, रेडिएटर लगा है। Even radiators in car and generators are use, ठीक है, कार में भी लगा हुआ है और इवन जनरेटर्स में भी लगा है। जिनके घर बड़े बड़े डीजल जनरेटर लगे हैं ना, उनमें भी ये लगा हुआ है। यस, पानी को यूज करना पड़ता है ठंडा करने के लिए। अच्छा, ठंडे देशों में जहाँ पे बहुत ठंडी पड़ रही होती है, जहाँ टेम्परेचर जीरो डिग्री से नीचे चला जाता है, वहाँ पे लोग इवन अपने वाइन या जूसेस को बचाने के लिए, क्योंकि ठंडी बॉटल जो एकदम होती है वो एकदम फ्रीज हो जाती है। ठंडे देशों की बात कर रहा हूँ, या जो लोग वहाँ रहते हैं पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, हाई इन दी माउंटेन्स रहते हैं, अरे भाई वैलीज में रहते हैं, पहाड़ों में, समझ गए, ऊंचाइयों पर रहते हैं, वहाँ पे विंटर बहुत ज़्यादा क्या होता है, सीवियर होता है, टेम्परेचर बिलो जीरो डिग्री चला जाता है। तो अपने वाइन्स को और इवन अपने जूसेस को यस लिक्विड बनाए रखने के लिए, उनको लिक्विड बनाए रखने के लिए उनको पानी में रखना पड़ता है ताकि वो फ्रीज ना कर जाएं। अरे फ्रीज कर जाएगा तो पिएंगे कैसे वो वाइन? तो इसीलिए वाटर को यूज करते हैं क्योंकि पानी जल्दी फ्रीज नहीं होता है, ठीक है। फ्रीज होने के लिए भी उसको बहुत सारी हीट एनर्जी लूज करनी होती है। क्यों? क्योंकि मैंने पहले बताया हाई स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ठीक है। नेक्स्ट है, फार्मर्स क्या करते हैं, यही फार्मर्स फिनोमेना यूज करते हैं। फार्मर्स अपने खेतों में जहां कोल्ड एरियाज होती है, जहां पे पानी का टेम्परेचर बिलो जीरो डिग्री हो सकता है, जहां पे नाइट का टेम्परेचर बिलो जीरो डिग्री हो सकता है, और प्लांट्स, क्योंकि प्लांट के अंदर भी वाटर होता है, प्लांट्स ठंड से क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, फ्रॉस्टिंग हो जाएगी उसकी। तो फ्रॉस्ट से बचने के लिए, क्रॉप्स को मरने से बचाने के लिए फार्मर्स क्या करते हैं, ठंडी की रातों में, यस इन कोल्ड नाइट, ठंडी की रातों में फार्मर्स अपनी फील्ड को पानी से भर देते हैं। अरे ये तो आप कहेंगे सर मार देगा, हाँ मैं और आप ठंडी की रातों में पानी से नहीं नहाएंगे, क्या कहते हो? विंटर्स में आपकी मम्मी पापा डांटते भी होंगे, रात को मत नहाओ, लेट इवनिंग में मत नहाओ, क्या कहते हैं? तो रीज़न वही है, क्योंकि चिल मार जाएगा, <laughs> आपकी बॉडी का हीट पानी ले लेगा, समझ गए ना? आप जो नहा रहे हैं ठंडी में, गलती से मत नहाइएगा, लेट नाइट्स या इवनिंग्स को मम्मी पापा मना करते हैं आपके। हाँ मेरे यहाँ तो करते हैं, मैं तो करता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने कहा ठंडी में जब आप नहाएंगे तो जो बच्चा नहा रहा है उसकी हीट पानी एब्जॉर्ब कर लेगा, ठंडी लग जाएगी, समझ गए? पर प्लांट में क्या हो रहा है, प्लांट्स में जो किसान क्या कर रहा है, ठंडी की रातों में अपने फील्ड्स में पानी बिछा दे रहा है। वो पानी क्यों छोड़ दे रहा है? ताकि पानी क्या कर जाए, टेम्परेचर बिलो जीरो डिग्री न जाने दे। क्योंकि मैंने कहा ठंडी इलाकों में टेम्परेचर जब जीरो डिग्री से नीचे चला जाता है प्लांट्स मर जाते हैं, समझ गए? पर पानी पड़ा रहेगा तो पानी क्या करेगा, टेम्परेचर जीरो डिग्री जाने नहीं देगा, छोटी सारी क्या करेगा, उसकी ठंडक एब्जॉर्ब कर लेगा, समझ गए? पानी ठंडक एब्जॉर्ब कर लेगा। Next, all plants and animals, आपको मला है हम लोग किससे बने हैं, पानी से बने हैं। हमारा अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट, यस मेरा मेरा और आपका, यस तुम्हारा भी सेवेंटी परसेंट बॉडी किससे बना है, पानी से बना है, पता है नहीं वाली बात? तो पानी हमारे शरीर के इतना अंदर इतना है, इसीलिए तो मैंने कहा ठंडी में ठंडक का कपकपी लगती है हम लोग को। तो प्लांट्स एंड एनिमल्स में भी पानी है। तो जब बॉडी में खुद ही 80 टू 90 परसेंट पानी है तो पानी ठंडा करता है शरीर को। तो अपने बॉडी में क्या फ़ायदा मिलता है हम लोग को? हमारी बॉडी क्या करती है, बहुत समय तक हीट एब्जॉर्ब करती रहती है, बहुत समय तक हीट एब्जॉर्ब करती रहती है और यस जल्दी बॉडी गर्म या ठंडी नहीं होती है, just because of this water. काश हमारे शरीर में, यस काश नहीं, सच में हमारे शरीर में पानी और ज़्यादा होता तो और मौसम का इफेक्ट हमारे शरीर पे कम पड़ता, हम जल्दी बीमार नहीं होते, क्योंकि मेरा शरीर पानी जो है, जो हमारी बॉडी में होता तो वो हीट एब्जॉर्ब कर लेता या हीट लूज कर देता, अपने आप को चेंज किए बिना, टेम्परेचर चेंज किए बिना। और आपको मालूम ही है हमारी बॉडी का एक कांस्टेंट टेम्परेचर है। क्या कहते हैं हम लोग वार्म ब्लडेड हैं, पता है ना, we as mammals are warm blooded. What is the temperature, normal human body का टेम्परेचर क्या है? What is the normal human body temperature? अभी अभी टाइप करो अगर आप यस लाइव बैठे हो मेरे साथ। हाँ, ये मेंटेन रहता है पानी की वजह से, पानी ही इस, इस बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करने में मदद करता है। चलिए बताइए मुझे, चलिए आगे समझते हैं हाई और लो हीट कैपेसिटी। याद रखिएगा, heat capacity is amount of heat required to raise the temperature by one degree, इसको कहा था मैंने, ठीक है। फॉर्मूला क्या बताया था? Heat is equal to, sorry, heat capacity is equal to temperature upon delta T, ये बताया था। अब दो तरह की हीट कैपेसिटी है, एक हाई और एक लो, ठीक है। पहले हम बात करते हैं कि हीट कैपेसिटी, तो आप समझ गए। पहले हम बात करते हैं हाई की। सोचिए जितने भी कुकिंग पैन्स हैं आपके घर में, हाँ कुकिंग पैन समझ गए ना, आपके तवा है ना, आपका जो फ्राई पैन है घर में, उसका नीचे वाला जो हिस्सा है, ये जो नीचे वाला हिस्सा है, ये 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 थिक होता है, ये मोटा होता है, ये वॉल्स थिन होती हैं, ठीक है। तो ये जो फ्राइंग पैन है आपके घर का, यस, इसका बेस थिक क्यों है? तो बेस थिक इसलिए है क्योंकि यहाँ पर बेस ज़्यादा होगा तो इसकी हीट कैपेसिटी भी ज़्यादा हो जाएगी। तो जो आप ऑब्जेक्ट यहाँ रखोगे कुक होने के लिए, जो आप वस्तु रखोगे यहाँ पे पकाने के लिए, उसको ज़्यादा हीट मिलेगी। क्या होगा? It imparts, it gives sufficient heat energy, ठीक है। खाने को हीट एनर्जी ज़्यादा मिलेगी, खाना जल्दी गर्म होगा, जल्दी पक जाएगा। फिर से दूसरा एग्जाम्पल हाई हीट कैपेसिटी का, फिर से हाई हीट कैपेसिटी का एग्जाम्पल है कि इलेक्ट्रिक प्रेस जो होती है, जो हमारे घर में आयरन प्रेस जो होती है, जो क्लॉथ प्रेस करने में हम लोग यूज कर रहे हैं, कर रहे हैं हम लोग आयरन प्रेस ना, कपड़े प्रेस करने के लिए, इस्त्री जिसको बोलते हैं ना, इस्त्री करना, प्रेस करना, तो उसका बेस भी थिक होता है, हैवी होता है।
तो अगेन बेस थिक और हैवी होने के लिए, होने की वजह से वो जल्दी गर्म नहीं होता है, और गर्म हो जाता है तो बहुत देर तक गर्म रहता है। स्विच ऑफ करने के बाद भी बहुत देर तक आयरन प्रेस नीचे से गर्म रहती है। तो इसीलिए कपड़ा ज़्यादा अच्छे से क्या होता है, यस, तय हो जाता है, लेवल्ड हो जाता है। चलिए भारी भी रखा जाता है उसको, है ना, इसीलिए भारी होती है। नेक्स्ट है vessel used for measurement of heat. Yes, उल्टा अब हम बता रहे हैं लो कैपेसिटी के लिए, ये दोनों हाई बताया हीट कैपेसिटी का एग्जांपल, अब हम लो हीट कैपेसिटी का एग्जांपल दे रहे हैं। लो हीट कैपेसिटी का एग्जांपल है जो calorimeter हमने यूज किया, उसमें calorimeter शीट ऑफ कॉपर से बना है, पर बहुत थिन शीट ऑफ कॉपर से मिला है। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि कॉपर जो है, कॉपर की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बहुत लो होती है, क्योंकि जितना अच्छा, जितना अच्छा कंडक्टर होगा उसकी हीट कैपेसिटी उतनी लो होगी। कॉपर की हीट कैपेसिटी लो होती है और उसको थिन रखते हैं, थिन इसलिए रखते हैं ताकि कम से कम हीट लॉस हो। क्या हो? कम से कम जो हो वो हीट एब्जॉर्ब करे, इसीलिए very thin wall of copper होता है। कहां पर होता है मैं दिखा दूं, आइए मैं दिखा देता हूं। कहां बात कर रहे हैं, calorimeter में कहां पर, यहां पर। इस डायग्राम को फिर से देखिए, ये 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 यहां पर, यहां ये ये दिख रहा है आपको, ये है कॉपर वेसल, हम इसकी बात कर रहे हैं। ये बहुत थिन होता है, ठीक है। ये जो बाहर दिख रहा है ये तो क्या है, ये एक वुलन वुडन जैकेट है जिसको कवर किया गया है इससे, ठीक है, ताकि हीट लॉस बैक कंडक्शन ना हो पाए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और आपको आगे ले चलते हैं। जब स्टेजेस चेंज होती है, ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो, फेज, यस, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस। हाँ, आपने आइसक्रीम ली, हाँ वैसे तो आजकल आइसक्रीम खाने का सीज़न नहीं हो रहा है, हाँ अगर आपने आइसक्रीम ली और कुछ देर आप पकड़े रह गए, खा नहीं पाए, तो क्या होगा? सॉलिड से लिक्विड, क्या बोलते हैं इसको? What is the change called from solid to liquid? आप कहेंगे सर मेल्टिंग। जी, इसी की बात कर रहे हैं, यही है चेंज इन फेज। तो मेल्टिंग हो गया जब सॉलिड से लिक्विड में बॉडी का चेंज हो गया। और आगे क्या चेंज नहीं होगा? जरूर होगा आगे भी चेंज। अगर आपने इस लिक्विड को क्या कर दिया, हीट कर दिया, तो वो गैसियस बन जाएगा। पानी को हीट कर दो 100 डिग्री के ऊपर, क्या हो जाएगा? भाप बन के उड़ जाएगा, वाटर वेपर बन जाएगा। हम इस प्रोसेस को कहेंगे वेपराइजेशन। और उसका रिवर्स कर दो, पानी के वेपर निकल रहे हैं उसको कूल कर दो, वापस क्या बन जाएगा? वेपर से लिक्विड स्टेट में आ जाएगा। हम कहेंगे कंडेंसेशन। बादल भी कंडेंसेशन से बनते हैं, याद करिए। जो वाटर वेपर ऊपर जाता है वो कंडेंस्ड होके बन जाता है लिक्विड, और फिर लिक्विड से यस ठंडा करना है और लिक्विड को, जैसे मैंने कहा आपको आइसक्रीम जमानी है फ्रिज में, क्या करो, यस आइसक्रीम का लिक्विड बना करके फ्रीजर में रख दो।
तो लिक्विड से क्या हो जाएगी, सॉलिड आइसक्रीम तैयार। तो चेंज इन फेज मतलब स्टेट ऑफ बॉडी चेंज करना from one state to another. अब आता है ये सब किसकी वजह से हो रहा है, because of exchange on heat की वजह से हो रहा है। क्या क्या स्टेट चेंज हुआ आपने देखा, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस एंड वाइस वर्सा। क्या डायरेक्टली सॉलिड से गैस बन सकता है? हाँ बन सकता है ना। ऐसे स्टेज को कहते हैं हम लोग सब्लिमेशन। आप कुछ एग्जाम्पल दे सकते हैं मुझे? मैं आपको एग्जाम्पल दूं, आपके घर में कुछ ऐसे पदार्थ हैं, कुछ ऐसी वस्तु है जो होता सॉलिड है और मम्मी उसको क्या करती हैं, एक एयर टाइट बॉक्स में रखती हैं। मैं एग्जाम्पल दूं, कपूर। क्या मैंने बोला? कपूर, इंग्लिश में बोलते हैं कैम्फर। हाँ सी, कैम्फर, अमोनियम क्लोराइड, आयोडीन, ये मैंने तीनों एग्जाम्पल दिए। ये तीनों सब्लिमेशन करते हैं। ये सॉलिड होते हैं, रूम टेम्परेचर भी, रूम टेम्परेचर पे ही अगर खुले में रख दिया आपने तो ये लिक्विड नहीं बनेंगे, सीधे गैसियस बन जाएंगे। हम लोग उसको कहते हैं सब्लिमेशन। और इसका रिवर्स भी हो सकता है। सब्लिमेशन वाली चीज क्या कर सकती है, सॉलिड गैस से डायरेक्ट सॉलिड बन जाएगी अगर उसको कूल कर दिया जाए। सच में कूल कर दिया जाए तो लिक्विड स्टेट आएगा ही नहीं। तो इन दोनों केसेस में क्या हो रहा है, सॉलिड से गैस और गैस से सॉलिड, नो लिक्विड स्टेट, ठीक है। और जब गैस से सॉलिड जा रहा है तो इस प्रोसेस को कहेंगे सॉलिडिफिकेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब अगला वर्ड आ रहा है मेल्टिंग नहीं, मेल्टिंग पॉइंट। मिक्स नहीं करना है, इसमें पॉइंट वर्ड जोड़ दिया है हमने। पॉइंट की कीवर्ड है कांस्टेंट टेम्परेचर। क्या? कांस्टेंट टेम्परेचर। और मेल्ट तो आप जानते हैं, जैसे ही मेल्ट की बात करेंगे मतलब पिघलना की बात करेंगे, और पिघलने में क्या होता है, आइसक्रीम पिघलती है, याद करो बर्फ पिघल जाती है तो, तो ओहो, तो क्या बनता है, सॉलिड से लिक्विड बनता है। जैसे ही मेल्ट की बात करते हैं तो मेल्ट में सॉलिड लिक्विड स्टेट में आ जाता है। हाँ भाई, घर में बर्फ, मैंने कहा फ्रिज से निकाल दो बाहर, रख के देख लो थोड़ी देर, अपने आप ही बर्फ सॉलिड से क्या बन जाएगी, लिक्विड हो जाएगी। तो जिस टेम्परेचर में ऐसा होगा, क्या चीज है, जिस टेम्परेचर में होगा उस कांस्टेंट टेम्परेचर को कहेंगे मेल्टिंग पॉइंट। उसी तरह से बॉयल की बात करते हैं, क्या बॉयल की बात करते हैं तो उल्टा होता है। बॉयल में क्या होता है, बॉडी होती तो लिक्विड है, बॉडी होती तो लिक्विड है, पर लिक्विड से चेंज हो जाती है वेपर स्टेट में या गैसियस स्टेट, तो हम लोग उसको कहते हैं बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। और अब यहां पर वर्ड है क्या, फ्रीजिंग पॉइंट। अब फ्रीज क्या होता है, फ्रीज ठंडा कर देते हैं ना, है ना, फ्रीजर में रख देते हैं, कहते हैं फ्रीज हो जाता है। और फ्रीज में क्या होता है, लिक्विड जो है, लिक्विड सॉलिड बन जाता है। हम लोग उसको कहते हैं फ्रीज, ठीक है ना। हाँ भाई, आपके घर में आपको आइसक्रीम जमानी है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, आइसक्रीम बनाने आती है कि नहीं आती है? हाँ सच बताओ, आइसक्रीम नहीं बनाने आती है? बहुत आसान है, आजकल यूट्यूब पे सब अवेलेबल है। घर में अपने हाथ से, वैसे ठंडी का दिन है, आइसक्रीम मत खाना, बोर्ड के स्टूडेंट्स को तो एकदम ही नहीं खाना इस समय, गला बैठ जा रहा है आजकल। हाँ बहुत जल्दी मुझे लगता है लोगों को टॉन्सिल वॉन्सिल हो जा रहा है। फिलहाल मैं तरीका बता देता हूँ, आपको कुछ नहीं करना है, आपको ओरियो बिस्कुट लेना है, उसको क्रश कर देना है, उसमें दूध मिलाना है, थोड़ा सा शुगर, और घर में अगर चोको पाउडर है अच्छे से मिला देना है, और उसको क्या करना है, आइस ट्रे में जमाने के लिए रख देना है। बन गई आपकी चोको ओरियो आइसक्रीम। अरे <laughs> हाँ, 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 सच में तो क्या किया हमने लिक्विड स्टेट में, यस मैंने बहुत जल्दी समझा दिया ना, मैंने लिक्विड स्टेट में क्या चढ़ दिया, सॉलिड स्टेट में चेंज करना है, इसके लिए फ्रीजर में रखना पड़ेगा। हम इसको कहेंगे फ्रीजिंग। और फ्रीजिंग में जब पॉइंट वर्ड आ जाएगा तो कीवर्ड आ जाएगा कांस्टेंट टेम्परेचर। जिस कांस्टेंट टेम्परेचर में ये होगा, एक फिक्स टेम्परेचर होगा, कांस्टेंट मतलब फिक्स, ये टेम्परेचर चेंज नहीं हो सकता। इस फिक्स्ड टेम्परेचर को, कांस्टेंट टेम्परेचर को कहते हैं फ्रीजिंग पॉइंट। चलो आगे समझते हैं। तो सब्सटेंस क्या करते हैं, जब हीट होंगे तो क्या होगा, हीट होंगे तो मैंने कहा मेल्ट होगा। आइए हीटिंग कर्व समझते हैं, हीटिंग कर्व ड्यूरिंग मेल्टिंग। इसके लिए थोड़ा सा डायग्राम को, इस कर्व को ध्यान से देखना पड़ेगा, क्योंकि ये कर्व बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। थोड़ा ध्यान से देखिएगा मेल्टिंग का। तो हम क्या करने जा रहे हैं, हीटिंग कर्व ऑफ आइस बताने जा रहे हैं। आइस क्या है, आइस खुद है सॉलिड और अब बनने वाली है लिक्विड, तभी तो मेल्ट होगा। तो आइस, आइस सॉलिड है और लिक्विड बनने वाली है। हमको इस हीटिंग कर्व के लिए दो चीज चाहिए। ये जो ग्राफ लेना है, इसके वाई एक्सिस, इसको बोलते हैं वाई एक्सिस, जो ये ऊपर डंडी जा रही होती है ना, यस, इस वर्टिकल डंडे को कहते हैं वाई एक्सिस। वाई एक्सिस पे किसको लेना है, टेम्परेचर को लेना है। और एक्स एक्सिस इसको बोलते हैं, एक्स एक्सिस पे किसको लेना है, एक्स एक्सिस पे लेना है टाइम को। टाइम सेकंड्स में दिया हुआ है, देख लीजिए टाइम इन सेकंड्स दिया हुआ है और टेम्परेचर इन सेंटीग्रेड दिया हुआ है। क्या स्टार्ट हो रहा है, कहां से स्टार्ट हो रहा है, देखिए पॉइंट ए से स्टार्ट हो रहा है, जहां पे टेम्परेचर है 20 डिग्री। इसका मतलब है इस समय इस बॉडी का टेम्परेचर कितना है, 20 डिग्री है। ये है इसका रूम टेम्परेचर। कितना है बॉडी का टेम्परेचर, इस समय बॉडी का टेम्परेचर 20 डिग्री है। अब ये बॉडी को क्या कर रहे हैं, लगभग 60 सेकेंड्स तक, हाँ लगता है लगभग 60 सेकेंड्स तक, यहां से लेकर यहां तक टेम्परेचर क्या हो रहा है, राइज कर रहे हैं।
ठीक है, टेम्परेचर क्या कर रहे हैं, राइज कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, इसका मतलब यहाँ तो हम तो जब राइज कर रहे हैं तो टेम्परेचर 20 से बढ़ते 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 कितना हो जा रहा है, 100 डिग्री। पर 100 डिग्री के बाद हीट देते जा रहे हैं, देखिए हीट टाइम बढ़ता जा रहा है, टाइम इंक्रीज होता जा रहा है, पर बॉडी का क्या हो रहा है, स्टेट चेंज नहीं हो रहा है। और ये इस डिग्री को कहेंगे हम लोग बॉइलिंग पॉइंट, क्योंकि ये एक फिक्स्ड टेम्परेचर है। क्या ये हमेशा इतना ही रहेगा, क्या हमेशा इतना रहेगा? जवाब है नहीं। कुछ सर्टन स्टेज के बाद ये फिर से क्या होगा, यहाँ से ये ऊपर चढ़ेगा और तब क्या होगा, यस, यहाँ से बॉइलिंग के बाद क्या हो जाएगा, वो बॉडी क्या हो जाएगा, वेपर स्टाइजेशन, मतलब वेपर स्टेट में चेंज होने लगेगी। तो ये जो टेम्परेचर है 100 डिग्री, इसका क्या बता रहा है, वेपराइजेशन टेम्परेचर बता रहा है। क्लियर है? ऐसा मैंने कहा मेल्टिंग पे भी अप्लाई होगा, मैंने बॉइलिंग दिखा दिया, ये मेल्टिंग पर भी अप्लाई होगा। चलिए, चेंज इन दी वॉल्यूम, तो हमने बताया नॉर्मली क्या होता है, बॉडी जब हीट करते हैं तो एक्सपेंड करती है, ये तो बेसिक रूल है। एनी बॉडी जनरली क्या करती है, हीट करने पे एक्सपेंड करती है। तो कुछ एग्जाम्पल दूं, हाँ एग्जाम्पल है ये लेड, वैक्स, क्या करेंगे, हीट करेंगे तो क्या हो जाएगा, हीट करेंगे, मेल्ट करेंगे तो एक्सपेंड हो जाएगी, इनका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। बल्कि कुछ बॉडीज ऐसी भी हैं जो इसका उल्टा बिहेव करती हैं, खास करके वाटर, खास करके आइस, ये मेल्ट होने पे क्या हो जाती है, उल्टा कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं। ठीक है, एनॉर्मलस, एनॉमलस बिहेवियर कर रही हैं। क्या कर रही हैं, मेल्ट करने पे कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं। हाँ, इसे एबनॉर्मल बिहेवियर को एनॉमलस बिहेवियर कहते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि प्रेशर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। यस, प्रेशर लगाने पर, तो याद रखिएगा basically melting point, yes melting point जिन सब्सटेंस में क्या हो रहा है, बॉडी कॉन्ट्रैक्ट कर रही थी, हाँ, उनका रिवर्स हो जाएगा, मतलब मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाएगा with increase in pressure. But normal goods के साथ क्या होता है, नॉर्मल गुड के साथ इंक्रीज इन प्रेशर होता है। मतलब क्या कहना चाहते हैं, melting point increases with increase in temperature, ये रहा सिंपल, इंक्रीज इन प्रेशर। फिर से फिर से फिर से, melting point increases with increase in pressure. Body पे प्रेशर इंक्रीज करेंगे, उसका मेल्टिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाएगा। पर मैंने कहा ये किस गुड्स के लिए अप्लाई होगा, वो गुड्स जो नॉर्मली क्या करते हैं, मेल्ट करने पे, हाँ मेल्ट करने पे एक्सपेंड करते हैं। नॉर्मली गुड मेल्ट करने पे क्या होते हैं, एक्सपेंड ही करते हैं। ठीक है, नॉर्मल, ये नॉर्मल गुड्स के लिए अप्लाई हो रहा है, आइस के लिए नहीं। आइस में ठीक उल्टा होने वाला है। आइस में क्या हो जाएगा, अगर आप क्या करेंगे, आइस तो उल्टा करती है, कॉन्ट्रैक्ट करती है, एनॉमलस बिहेव करती है, है ना, एनॉमलस मतलब एबनॉर्मल बिहेव करती है, वो, वो कॉन्ट्रैक्ट करती है। ठीक है, आइए आगे बढ़ जाते हैं, इफेक्ट ऑफ इम्प्योरिटीज। अगर किसी बॉडी में, यस, किसी बॉडी में इम्प्योरिटीज मिला दी जाए तो उसका मेल्टिंग पॉइंट उल्टा डिक्रीज हो जाएगा। आपको पता होना चाहिए जो आइसक्रीम के ठेले वाले हैं, जो आपके घरों तक आइसक्रीम लेके आते हैं, पहुंचाते हैं, आते हैं ना कुछ लोग ट्रॉली या ठेला टाइप का लेकर के, और उसके अंदर आइसक्रीम होती है। हाँ, आपने ज़रूर सड़क के किनारे आइसक्रीम वाले जो आइसक्रीम वेंडर्स होते हैं, आपके स्कूल के आसपास भी खड़े होते हैं, है ना, तो उनके जो बॉक्स होता है, आइस बॉक्स होता है इनका, उनका जो आइस बॉक्स होता है कुछ इस तरीके से होता है, अंदर से कुछ इस तरीके, आइसक्रीम यहाँ रखी होती है बीच में, यहाँ पे आइसक्रीम्स रखी होती है, यहाँ पर बीच में आइसक्रीम रखी होती है अलग अलग। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर, यहाँ पर इनके बॉक्स के कॉर्नर्स में यहाँ पर आइस रखी है विथ सॉल्ट। सही सुना आपने, यहाँ पर बर्फ नमक मिला के रखी है, इसे हम कहते हैं यस फ्रीजिंग मिक्सचर। क्यों, क्यों इंप्योरिटीज मिलाया गया है? ताकि ये जल्दी मेल्ट ना हो। क्या मैंने कहा, इसमें इसलिए मिलाया गया है ताकि इसका मेल्टिंग पॉइंट बढ़ जाए, इंक्रीज हो जाए। लिखा है ना, melting point of substance decrease with presence of impurities. Keyword है, इंप्योरिटीज बढ़ा देंगे, मिलावट कर देंगे ऐसे लिक्विड्स में, तो वो जल्दी मेल्ट नहीं करेगा। मेल्टिंग के लिए क्या चाहिए, ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, ठीक है। ऐसा टेम्परेचर, ऐसी को एग्जांपल मैंने दिया, सॉल्ट मिक्स कर देना, ठीक है ना। बहुत लोग जो कुल्फी बनाते हैं, कुल्फी वाले होते हैं, वो भी यही करते हैं। हाँ, आपके घर पे आसपास कुल्फी वाले आते होंगे जी, यस, फालूदा कुल्फी सुना होगा, वो भी यही यूज़ करते हैं। फिर नेक्स्ट आता है, क्या इफेक्ट होता है अगर इम्प्योरिटीज मिला दें बॉइलिंग के समय। अगेन बॉइलिंग भी पॉइंट क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। ध्यान से सुनिएगा, बॉइलिंग पॉइंट मतलब temperature at which the liquid changes into vapour, उस टेम्परेचर को, उस कांस्टेंट टेम्परेचर को कहते हैं बॉइलिंग पॉइंट, है ना। ये पढ़ा था हमने। अब क्या करें, अगर सोचिए आपके घर में दाल बन रही है, हाँ दाल के लिए पानी बनाना पड़ता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे पानी बॉईल करता है, वाटर बॉईल करता है, पर जब पानी में दाल मिला देते हैं, पानी में नमक मिला देते हैं, तो उसका बॉइलिंग पॉइंट हाई हो जाता है। समझ गया ना। तो we add salt while cooking pulses. हम कोई पल्स बना रहे हैं, दालें बना रहे हैं, मैंने बताया दाल चावल बनता है, तो इसमें नमक मिला देते हैं। नमक मिलाने से क्या हो जाता है, पानी ज़्यादा हीट एनर्जी लेता है और ज़्यादा हीट एनर्जी लेता है, जिसकी वजह से खाना पूरी तरह से बॉईल हो जाता है, खाना जल्दी पक जाता है। समझ गए, क्योंकि उसका बॉइलिंग पॉइंट राइज हो जाता है। उस दाल का बॉइलिंग पॉइंट अब 100 डिग्री नहीं रहेगा, दाल 100 डिग्री पे बॉईल नहीं करती 100 से ऊपर। क्यों? क्योंकि दाल में मिला दिया गया है नमक। तो इंप्योरिटीज ऐड करने से क्या होगा, अगेन बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होगा, मेल्टिंग पॉइंट भी मैंने कहा था डिक्रीज होगा।
ठीक है, आगे बढ़े। याद रखा दोनों एग्जाम्पल, आइसक्रीम वाला और दाल वाला। चलो वेपराइजेशन और बॉइलिंग फिर से मैंने बताया, लिक्विड से वेपर स्टेट में आने को कहते हैं वेपराइजेशन, और जिस टेम्परेचर पे आ रहा है, ये जो कर्व आपको दिख रहा है मैंने एक बार डिस्कस ऑलरेडी कर दिया है आपके लिए। यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है बॉडी का टेम्परेचर, यस टेम्परेचर 20 डिग्री है और 100 डिग्री पे वो बॉडी बॉईल कर जा रही है। सिमिलर है, इस कर्व को कहते हैं हम लोग heating curve. No need to हाँ पैनिक, सिंपल है, बस देख करके लेबलिंग आनी चाहिए आपको। ठीक है, अब आता है change in the volume of boiling. तो अभी मैंने जस्ट डिस्कस किया कि बॉइल्स करने पे लिक्विड एक्सपेंड करते हैं। क्या करते हैं? All liquid expand on boiling. क्या वाटर के साथ ये रूल अप्लाई होता है? जवाब है नहीं, नहीं। पानी क्या करने लगता है? हीट करने पर, हीट करने बॉडी एक्सपेंड करती है, पानी क्या करता है? कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है ना। पर मैंने कहा ये रूल कहाँ पे कहाँ अप्लाई होता है? जीरो डिग्री से लेकर के फोर डिग्री के बीच पे। ठीक है, अब इफेक्ट ऑफ प्रेशर, तो मैंने बताया प्रेशर इंक्रीज करोगे, ठीक, प्रेशर इंक्रीज करोगे बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगी। High pressure high boiling point, और इसका वाइस वर्सा। सिमिलर पॉइंट है ये एडिशन ऑफ इम्प्योरिटीज वाला। आइए अगला टॉपिक है लेटेंट हीट। ये नई शब्द लेटेंट वर्ड का क्या मतलब होता है सर? हाँ हाँ अभी बताते हैं। लेटेंट मतलब हिडन। अभी हिडन हीट क्या होती है, छुपी हुई हीट क्या होती है, आइए फिर से देखते हैं। अब हमारे पास क्या है, वन किलोग्राम ऑफ वाटर है, है ना, आपने तो देख ही लिया है। ये वन किलोग्राम ऑफ वाटर है और इस वन, इतना छोटा रबड़ क्यों आ रहा है भाई, बड़ा आ जाओ भाई, बड़ा नहीं आ रहा है। हाँ, वन किलोग्राम ऑफ वाटर है, हमने इसको हीट किया, ठीक है। आइए हीट करते हैं इसको। ये रहा बुनसन फ्लेम, आप देख ही रहे हैं, हीट कर रहे हैं इसको और हम देख रहे हैं इसका टेम्परेचर जो है हीट करते करते 100 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच गया। कितना हो गया टेम्परेचर? 100 डिग्री। क्या होगा 100 डिग्री में? 100 डिग्री में यहाँ पर यस आपको दिखाई देने लगेगा वेपर्स निकल रहे हैं। अब आप क्या करेंगे, और इसको हीट करेंगे। क्या करेंगे, और इसको हीट करेंगे। 100 डिग्री टेम्परेचर आ चुका है और इस पानी को हम और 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 हीट कर रहे हैं, पर हम देख रहे हैं कि पानी और बॉईल करता हुआ नजर आ रहा है, ये वेपर और ऊपर निकलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है, पर टेम्परेचर कुछ देर बाद भी 100 डिग्री ही सेंटीग्रेड रह रहा है। तो ऐसा क्या हो रहा है भाई, ये हीट जा कहाँ रही है इसकी? ये जो हम इसको हीट दे रहे हैं, ये जो हीट जा रही है, दिख रहा है या दिख रहा है पानी के बुलबुले दिख रहे हैं गुड़ुक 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 करके, जा कहाँ रही है? तो यही है लेटेंट हीट। हम हीट तो दे रहे हैं, हीट एब्जॉर्ब भी हो रही है, यही हीट क्या कर रही है, चेंज इन स्टेट करने में मदद कर रही है। हमारे केस में लिक्विड के स्टेट में, क्या लिक्विड के स्टेट में क्या बनना है, इसको गैस बनना है। मैं बॉइलिंग का एग्जांपल दे रहा हूं। तो लिक्विड में जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो क्लोज होंगे, लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो क्लोज होंगे। हमें इनके मॉलिक्यूल्स का गैप गैस के जैसा बनाना है, और गैस में क्या हो जाता है, मॉलिक्यूल्स का गैप इंक्रीज हो जाता है। जहां ये गैप कम दिख रहा है, ये जो गैप्स हैं इन दोनों के बीच में, इनको हमको क्या करना है, एक्सपेंड करना है। तो ऐसा करने के लिए हीट एब्जॉर्ब हो जाती है। इसके पार्टिकल्स को क्या करती है, इंटरनली सेपरेट कर देती है, इसका वॉल्यूम इंक्रीज कर देती है। और वो जो हीट मिली उसको, वो उसको सिर्फ क्या कर रही है, इन पार्टिकल्स को, इन एटम्स को क्या कर रही है, स्पेशियस बना रही है, बना दे रही है गैस। बस इसमें वो हीट इस्तेमाल हो जा रही है। और इसलिए ये हीट क्या हो रही है, क्योंकि ये इंटरनली एब्जॉर्ब हो जा रही है, एक्सटर्नली क्या हो रहा है, मेजर नहीं कर पा रहे। थर्मामीटर में मेजर कर रहे हैं तो टेम्परेचर दिख रहा है 100 डिग्री ही दिख रहा है, थर्मामीटर उसमें टेम्परेचर बार बार वही शो कर रहा है, and that is called as latent heat. Clear है क्या होता है लेटेंट हीट, राइट है? चलो, तो latent heat, the amount of energy, yes, जो एनर्जी एब्जॉर्ब्ड हुआ सॉलिड द्वारा मेल्टिंग में, तो उतनी ही एनर्जी क्या होता है, वो जो लिक्विड था वो लूज कर रहा था। एक बॉडी एब्जॉर्ब कर रही होगी तो एक बॉडी क्या कर रही है, लूज भी कर रही है फ्रीजिंग के टाइम पे, ठीक है ना। और द हीट एनर्जी एब्जॉर्ब्ड और लिबरेटेड, एक बॉडी मैंने बताया एब्जॉर्ब करती है तो एक बॉडी लिबरेट भी करती है, during the change of phase is not externally measured. इसको बाहर आप मेजर नहीं कर सकते, बाहर महसूस नहीं कर सकते, बाहर देख नहीं सकते, इसको बाय राइज एंड फॉल को नहीं देख पाओगे, नहीं मेजर कर पाओगे। इसी हीट का नाम रखेंगे लेटेंट हीट। जो एनर्जी आप मेजर नहीं कर पा रहे हैं, यस टेम्परेचर देख रहे हैं, थर्मामीटर लगा के देख रहे हैं, टेम्परेचर वही दिखा रहा है, तो हम इतना हीट दे रहे हैं वो जा कहाँ रहा है? तो मैंने कहा तो externally it is not manifested, ठीक है। और मेजर करने के लिए क्या करते हैं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जब बात करते हैं तो वही लेटेंट हीट, जब हम लेटेंट हीट को किसी एक यूनिट मास का मेजर करते हैं तो वो जो स्पेसिफिक वर्ड आता है, ये जो स्पेसिफिक वर्ड है इसी से आ रहा है। लेटेंट हीट के बाद स्पेसिफिक लेटेंट हीट, हाँ लेटेंट हीट का फॉर्मूला देख लीजिए जरा, तो ये रहा लेटेंट हीट का फॉर्मूला है, yes latent heat L is equal to heat absorb और लिबरेटेड, ठीक है, that is heat upon mass, ठीक है, हीट अपॉन मास, ये फॉर्मूला है।
आइए अब latent heat of a phase क्या होता है? तो specific latent heat is the quantity of the heat energy absorbed by a unit mass. Keyword है इसमें मास होना जरूरी है क्योंकि स्पेसिफिक वर्ड लिखा है। स्पेसिफिक एक निश्चित बॉडी का जब मास होता है उसे स्पेसिफिक कहते हैं। Of a substance for the change in its phase at a constant temperature. दूसरा कीवर्ड क्या है? Constant temperature. ध्यान दीजिएगा, जब हम लेटेंट हीट की बात करते हैं तो टेम्परेचर बॉडी का चेंज नहीं होता है, ठीक है। ऐसा कब होता है? जब जब बॉडी स्टेट चेंज कर रही होती है, सॉलिड से लिक्विड बन रही होती है, लिक्विड से गैस बन रही होती है, या वाइस वर्सा। इन सब स्टेजेस में क्या होने वाला है? लेटेंट हीट का इस्तेमाल होना है। और स्पेसिफिक आ जाएगा तो एक निश्चित मास ऑफ बॉडी होगी, ठीक है। यूनिट क्या है? जूल पर किलोग्राम। कैसे आया? क्योंकि हीट को मेजर करना है हमको जूल में और मास को मेजर करना है किलोग्राम में, तो आपका आंसर आ जाएगा जूल पर किलोग्राम। क्लियर है? तो इस तरीके से आपने यस लेटेंट हीट देख लिया। आइए आइस के लेटेंट हीट को मेजर करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया था। ये देखिए जीरो डिग्री पे आइस होगी यहाँ पर, जब हमने आइस रखा था तो जीरो डिग्री रखा था, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसको हीट करना शुरू किया आइस को। कैसे हीट कर रहे हैं? एक इमर्शन हीटर से इसको हीट कर रहे हैं। ये इमर्शन हीटर है, इसको हीट कर रहे हैं, इससे हीट कर रहे हैं और देख रहे हैं कि इसका हीट इसको मिल भी रही है, ठीक है। हीट इसको मिल भी रही है, हम हीट देख भी रहे हैं, ये जूल मीटर से यस देख भी रहे हैं, हीट मिल रही है। देख रहे हैं कि पानी क्या हो रहा है, अब ही जो आइस है वो वाटर बन करके क्या हो रहा है, बीकर में फिल गिर भी रहा है, हीट देते भी जा रहे हैं, पर बहुत देर बाद भी टेम्परेचर देख रहे हैं क्या है, जीरो डिग्री ही है। तो क्या हुआ, हीट गई कहाँ? मैंने बताया ये जो हीट है, ये जो हीट हम दे रहे हैं वो उसके स्टेट को चेंज करने में इस्तेमाल हो जा रही है इंटरनली, ठीक है। तो specific latent heat of ice is the heat energy required to melt, melt a unit mass of ice at zero degree to make it water at zero degree. देखा, water at zero degree, ice को वाटर बना रहे हैं, टेम्परेचर क्या आ रहा है, जीरो का जीरो ही है, ठीक है। ध्यान देने वाली बात है कि यूनिट उसका जूल पर किलोग्राम ही रहेगा। आइए लेटेंट हीट को अगर समझना हो कि ऐसा क्यों हो रहा है तो उसके लिए आपको काइनेटिक थ्योरी समझनी पड़ेगी। काइनेटिक थ्योरी बताती है कि कोई भी बॉडी किससे बना है, मॉलिक्यूल से बना है, और मॉलिक्यूल क्या करते हैं, हमेशा रैंडम मोशन में होते हैं। ये पढ़ा है हमने, काइनेटिक थ्योरी पढ़ा था ना, इसी पे बेस समझते हैं इस प्रॉपर्टी को। तो काइनेटिक मॉडल क्या बताते हैं, काइनेटिक मॉडल में बताया गया है कि मॉलिक्यूल्स जो सॉलिड में होता है वो हमेशा वाइब्रेट करते हैं, सॉलिड क्या लिक्विड में भी वाइब्रेट करते रहते हैं, और इनके मॉलिक्यूल्स में जो एनर्जी होती है वो कहाँ से आई है, वो एनर्जी आई है इनके मोशन की वजह से। हाँ, मैंने लेसन के बिगनिंग में बताया था अगला पॉइंट कि जो इंटरनल एनर्जी है इनके पास, जो सम ऑफ द पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी है, इसकी वजह से आई है। हाँ, अगर आप मेरा लेसन ये वाला बिगिन से नहीं देखें calorimetry, तो प्लीज मिस आउट कर गए, लेट स्टार्ट किए हैं, डोंट वरी, आप बिगिन से जरूर देखिएगा एक बार, ठीक है। अभी नहीं, अभी लेट्स फिनिश इट। तो टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? बॉडी के मोशन पे डिपेंड करती है, क्योंकि मैंने कहा बॉडी मूव कर रही है, उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी है और पोटेंशियल एनर्जी है। तो सॉलिड से जब लिक्विड बनता है तो क्या होता है? हाँ, सॉलिड में याद रखिएगा मॉलिक्यूल्स बहुत क्लोजली पैक्ड होते हैं, उनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम होता है, और लिक्विड में क्या होता है, ठीक ज्यादा इसका होता है। तो जो हम हीट दे रहे होते हैं वो कहाँ जा रही होती है? तो जो हम हीट दे रहे होते हैं, जो सेपरेशन बिटवीन मॉलिक्यूल्स होता है उसको इंक्रीज कर देता है। क्या चीज करता है? सेपरेशन बिटवीन मॉलिक्यूल, जिसको हम कहते हैं इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस, इंक्रीज हो जाता है, बस उसमें हीट हमारी चले जा रही है। सॉलिड में मॉलिक्यूल्स देखिए पास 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 हैं, हाँ खाने वाला पास पास नहीं, हाँ नजदीक नजदीक है। और लिक्विड में क्या होगा, ये मॉलिक्यूल्स अब दूर दूर स्प्रेड हो जाएंगे। तो इनका जो गैप जो बढ़ गया है वो हीट की वजह से बढ़ा है, ठीक है। Some energy is required for increasing the gap, for increasing the separation. इनका अट्रैक्टिव फोर्स को तोड़ना पड़ेगा, इनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स है जिसकी वजह से ये नजदीक नजदीक है, एक ऐसी एनर्जी लगेगी जो इसके अट्रैक्शन को तोड़ देगी, जिसकी वजह से दूर चले जाएंगे, और उसकी वजह का, उस एनर्जी का नाम होगा yes latent heat, specific latent heat. समझ गए? सो, ये हीट क्योंकि क्या हो रही है, इंटरनली इस्तेमाल हो जा रही है, एक्सटर्नली मैनिफेस्टेड नहीं है। So no heat energy is used. हाँ, एनर्जी यूज नहीं हो रही है वॉल्यूम के चेंज होने पे, समझ गए? नाम है लेटेंट हीट। आइए लेटेंट हीट ऑफ आइस का यूज जाने। तुमने बताया अगर आइस एक साथ सारी पिघल जाती तो सोचिए एक ही दिन में धूप पड़ती और सारी बर्फ पिघल जाती, पर ऐसा कभी नहीं होता है। सारी नदियां एक ही दिन में पानी ले आए पहाड़ से, सोचिए क्या होगा, पूरी दुनिया डूब जाएगी ना। नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो snow in the ice does not melt at all, एक एट वंस, एक साथ सारी बर्फ नहीं पिघलती। क्यों? रीजन क्या है? हाई स्पेसिफिक, कीवर्ड याद कर लीजिए, high specific latent heat, sorry latent, हाँ high specific latent heat fusion of ice, melting of ice, मतलब आइस को मेल्ट होने में बहुत हीट एनर्जी चाहिए होती है। आइस अपने आप को पिघलाने के लिए, हाँ कभी आपने अपने हाथ पे बर्फ रखी है? सच बताइएगा, थोड़ी देर बाद क्या होता है, आप बर्फ छोड़ देते हैं। क्यों छोड़ देते हैं मालूम है? मैं आपको लॉजिक देता हूँ। जब आप आइस रखते हैं अपने हाथ पे, कभी करके देखना, आज मौका मिले तो करके देखना, एक पीस ऑफ आइस अपने हाथ पे रख देना, अपने हथेली पे रख देना यहाँ पर, ठीक है, और थोड़ी देर के लिए क्या करना, पकड़ के रुके रहना, देखना रखना, क्या लगना, अपने आप आपके आइस के आसपास क्या होने लगेगा, वाटर आने लगेगा। तो वाटर कहाँ से आ रहा है?
क्योंकि आपकी बॉडी, आपके बॉडी का वो हीट ले रही है आइस अपने आप को मेल्ट करने के लिए। तो आपका वो हैंड का पोर्शन जहां पे आइस रखी थी, जिस पोर्शन में आपने पाम पे रखा है आइस, तो वो पाम का पोर्शन ठंडा हो जाएगा। आपके बियर करने के जहां बियॉन्ड होगा, आप तुरंत आइस को छोड़ देंगे, ठंडी लगने लगेगी, आप झटके में आइस गिरा देंगे। तो वो पिघल कैसे रही है बर्फ जो आपके पाम पे रखी है, आपके हाथ पे रखी है, हथेली पे रखी है, वो पिघल रही है आपके बॉडी से हीट लेकर। समझ गए क्यों? क्योंकि मैंने कहा उसके मेल्ट करने के लिए उसको हीट चाहिए, वो आपकी बॉडी से ले ले रही है। समझ गए? आपकी बॉडी ठंडी हो जा रही है। हाँ, मेहमान घर में आते हैं तो कोल्ड ड्रिंक में क्या करते हो? ठंडा पानी मिलाते हो कि बर्फ मिलाते हो? हाँ हाँ, ठंडा पानी, जीरो डिग्री में पानी भी तो उपलब्ध होता है। एक होता है जीरो डिग्री का वाटर और एक होता है जीरो डिग्री की बर्फ। क्या करते हैं ठंडा करने के लिए? कोल्ड ड्रिंक में पानी मिला के किसी को दो, पिएगा? फेंक देगा, कहेगा बस डाइल्यूट कर दिया कोल्ड ड्रिंक। तुम क्या मिलाते हैं उसमें? आइस मिलाते हैं, क्योंकि आइस क्या कर रही है, कोल्ड ड्रिंक की वॉल्यूम को चेंज नहीं करती है। Volume of the cold drink remain same. Ice डालने से जितना वॉल्यूम ऑफ कोल्ड ड्रिंक है वो सेम रहेगा, पर क्या कर रही है वो कोल्ड ड्रिंक जो लिक्विड थी उसकी हीट एब्जॉर्ब करके उसको ठंडा कर देती है, पीने में मजा आ जाता है। हम्म, अब याद रखना, समझ गए? तो सारी बर्फ, सारी बर्फ, सारी बर्फ स्नोफॉल के समय या पहाड़ों में जो बर्फ है वो एक साथ नहीं पिघलती है, क्योंकि उसको पिघलने के लिए क्या चाहिए? प्रकृति से हीट चाहिए। इसीलिए पहाड़ों में जब बर्फबारी होती है तो बहुत ठंडी होती है उस समय। समझ गए? चलिए दूसरा एग्जांपल है, the water in the lakes and ponds of the cold country do not freeze. पानी ठंडी कंट्रीज में एक साथ फ्रीज नहीं करता है। पानी शो करता है एनोमलस एक्सपेंशन। क्या शो करता है पानी? एनोमलस एक्सपेंशन शो करता है। एबनॉर्मली क्या करता है पानी? बिहेव कर रहा है। कैसा बिहेव करता है पानी? देखिए, अगर एक ये रहा पॉन्ड, तो ऊपर के सरफेस में टेम्परेचर अगर जीरो डिग्री है तो यहां पर तो बर्फ जम जाएगी। हाँ, यहां पर टेम्परेचर जीरो डिग्री होगा, यहां बर्फ जम जाएगी, यहां पे बर्फ जम जाएगी टॉप लेयर पे। पर इसकी जो कोल्ड, यस, कोल्ड लेयर जो नीचे है वो कोल्ड नीचे नहीं पहुंच पाएगी, क्योंकि आइस अपने आप में एक इंसुलेटिंग लेयर का काम करेगी। और टेम्परेचर नीचे नीचे जैसे जैसे जाएंगे टेम्परेचर क्या होता जाएगा? इंक्रीज होता जाएगा। तो इसीलिए फिश और एक्वेटिक लाइफ पॉसिबल है just because anomalous behaviour of water. Anomalous behaviour of water क्या कहता है? कहता है कि पानी क्या करता है? कूल करने पे, यस, कूल करने पे।
कूल करने पे चीजें क्या होती हैं? कूल करने पे चीजें कॉन्ट्रैक्ट होती हैं। तो ऑन कूलिंग, ऑन कूलिंग क्या करता है? वाटर कॉन्ट्रैक्ट ना करके एक्सपेंड करता है। क्या करता है? वाटर एक्सपेंड करता है, ठीक है। ऑन कूलिंग वाटर एक्सपेंड्स। और कब कब ऐसा करता है? मैंने कहा cooling from 4 degree to 0 degree तक, ठीक है। इस समय पानी की वॉल्यूम 4 डिग्री पर क्या होती है? हाईएस्ट हो जाती है। ध्यान रखेंगे इस बात को। And this anomalous behaviour of water helps to save the aquatic life. सारी मछलियां इसलिए जिंदा हैं, वरना मर जाती हैं सब मछलियां, थैंक्स टू एनोमलस बिहेवियर, ठीक है। नेक्स्ट, जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं उसको ठंडा करने के लिए मैंने कहा पीस ऑफ आइस ऐड करते हैं, बता दिया रीजन, क्योंकि पानी की high specific heat of melting है, फ्यूजन है, बर्फ पिघलने के लिए। और इन अ फ्रोजन लेक, जब अगर फ्रोजन लेक है और वो मेल्ट होना शुरू हो रहा है तो समझ जाइए आसपास की हालत बहुत ख़राब हो जाएगी। हाँ, आपके शहर में कभी अगर कभी आइस फॉल हुई हो, हाँ जब कभी स्नोफॉल हुई हो, नॉर्मली तो हमारे शहरों में नहीं होती है, जैसे मैं यूपी में हूँ या नहीं होती है, पर कभी-कभी हेल स्टॉर्म आ जाता है। हाँ, कभी-कभी ओले, कई सालों में मैंने एक आध बार देखा है ओले गिर जाते हैं, उसका अगला दिन बहुत ठंडा होता है। क्यों? क्योंकि जो आइस गिरी है आसपास, यस, ओले गिरे हैं, बर्फ गिरी है जो आसपास, वो हमारे एयर से क्या करेगी, हीट एब्जॉर्ब कर लेगी और अपने आप को पिघला लेगी। वो जो आइस गिरी थी हेल स्टॉर्म के दौरान, बर्फ गिरने के दौरान, यस, वो क्या की, अपने आप को पिघलाने के लिए, अपने आप को मेल्ट करने के लिए हमारे एयर से हीट एब्जॉर्ब कर ली और अपने को, यस, हीट जब एब्जॉर्ब कर लेगी तो हमारी हवा ठंडी हो जाएगी और उस दिनों में, कुछ दिनों में ठंडी लगती है। समझ गए? ये है, लिखा है इट इज मोर कोल्ड, ज्यादा ठंडा होता है जब क्या होता है, हेल स्टॉर्म होता है, क्योंकि हेल, हेल मतलब होता है ओला पड़ना, और ओले पड़ने के बाद क्या होता है, ठंडी लगती है, क्योंकि ओले पिघलते हैं, हमारे एनवायरनमेंट की हीट एब्जॉर्ब करते हैं। मैंने बताया आइसक्रीम में बर्फ डालोगे तो आइस, आइसक्रीम में, कोल्ड ड्रिंक में, कोल्ड ड्रिंक में अगर बर्फ डालोगे तो कोल्ड ड्रिंक क्या करती है, कोल्ड ड्रिंक आपके बर्फ की हीट, बर्फ को हीट देती है, अपना हीट लूज करती है और कोल्ड ड्रिंक ठंडी हो जाती है और बर्फ क्या होने लगती है, पिघलने लगती है। समझ गए? That is why it, it causes cooling on adding ice. तो इस तरीके से हमने पूरा चैप्टर, यस, पूरा चैप्टर आपके साथ क्या कर दिया है, फिनिश कर दिया है। कंसेप्ट्स, कॉन्सिक्वेंसेस, हर एक चीज थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ हाँ, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब मैं हूं आपके साथ तो डरने की नहीं है बात। और मैंने आपके सारे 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 मेजर चैप्टर सब्जेक्ट्स को इसी तरीके से फिनिश करना है लाइव सेशन में। हाँ, कोई भी ICSE का लाइव सेशन, वो भी इतने सारे लाइव सेशंस, हाँ, एक दो नहीं, हर मेजर सब्जेक्ट्स के लाइव सेशन आपको मिलते हैं sirtarunrupani में। जी हाँ, ये चैनल डेडिकेटेड चैनल है ICSE स्टूडेंट्स के लिए, जो सबसे नेग्लेक्टेड मेरे बच्चे हैं, हाँ, जो बेचारे सबसे ज़्यादा पिछड़ जाते हैं क्योंकि उनको कोई सपोर्ट करने के लिए नहीं होता है, उनको कोई गाइड करने के लिए नहीं होता है। यही सोच के हमने ये चैनल बनाया था। तो I am, I am really really grateful to all, all, all my lovely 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 audience. वो सारे मेरे सुपरस्टार्स, वो सारे मेरे राइजिंग स्टार्स जो नाइन्थ के आपने जो नाम दिया, आपने जो अपने प्यार से उसका नाम दिया था, यस, उन सबको, सबको मैं मदद करने को हमेशा तैयार रहता हूं। और एक वचन देता हूं, अगर आप एक घंटे मेहनत करोगे, मैं दो घंटे मेहनत करूंगा आपके लिए, और double the effort, yes, double the effort मैं आपके साथ लगाने को तैयार हूं। बस चाहिए मुझे आपका प्यार, आपका विश्वास। हमने सारे notes, लेसन, वीडियोस ये अब आपके लिए एकदम कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में रेडी कर दिए हैं। ये सारे लाइव वीडियोस एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली ये फ्री है, हम कोई भी चार्ज नहीं ले रहे हैं। बट मैं हर बार एक रिक्वेस्ट करता हूं, हो सकता है कि आने वाले टाइम में, यस, आने वाले टाइम में मतलब मैं शायद ये फ्री ना कर पाऊं, क्योंकि ये पेड कंटेंट होना चाहिए था, पर सिर्फ आपके प्यार में, आपके विश्वास में हम ये ऐसा कर पा रहे हैं। और एक रिक्वेस्ट करना है मुझे, अगर आप मेरी मदद कर पाते हैं तो प्लीज अपने फ्रेंड्स, क्लासमेट्स को, इन सबको ये लेसन लिंक भेजिए, क्योंकि हमारी एफर्ट्स कहीं ना कहीं तभी अच्छी लगती है हमें। वो ये सोचिए आप हैं और आप कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, कोई अच्छा प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कोई अच्छी, अच्छा, अच्छा कुछ पोएम लिख रहे हैं, कोई अच्छा वर्क कर रहे हैं और कोई आपको अप्रिशिएट नहीं कर रहा है। क्या कहते हैं मेरे सुपरस्टार्स, क्या आपको अच्छा लगेगा? यस, तो we need all support, all help from all, all, all of you, क्योंकि तब हम क्या कर पाएंगे, आपके लिए और कंटेंट्स बना पाएंगे। और बहुत जल्दी ही आपके लिए एक टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको सारे बोर्ड बेस्ड क्वेश्चंस कैसे आते हैं और किस तरह से बोर्ड बेस्ड क्वेश्चन करने हैं आपको भी कराएंगे, और साथ में हम लोग बोर्ड में इसको सॉल्व भी करेंगे, आपको देंगे प्रैक्टिस के लिए। मैं और आप साथ में क्या करेंगे, उसको सॉल्व करेंगे। तो तैयार रहिएगा, बहुत जल्दी आपके ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स खत्म होने जा रहे हैं। आप चाहें तो हमारी नई प्लेलिस्ट चेक करके देख लीजिए, ये सारे लेटेस्ट वीडियोज हैं करंट बोर्ड के, यस, इस साल के 2023 के बोर्ड के अकॉर्डिंग है। हाँ, मैंने ये दोबारा, तिबारा, चौबारा, पांच बार शायद हो सकता है कुछ कुछ वीडियोस बनाए होंगे। बस एक ही काम करना है, आपने नाम दिया गूगल सर तो गूगल कर लो, किसी भी टॉपिक को, किसी भी चैप्टर को पढ़ना हो तो बस एक काम करो, गूगल कर लो, चैप्टर का नाम लिख दो और आगे लिख दो बाय sirtarunrupani। बस ट्राई करके जरूर देखना, आपको सारे सारे मेजर सब्जेक्ट्स और चैप्टर्स मिल जाएंगे। जो नहीं मिल रहे होंगे मुझे पर्सनली डीएम करना, मैसेज करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक में मेरा नाम और नंबर दिया होगा, मैं जरूर कोशिश करूंगा आपके भी वो चैप्टर्स बना दूं। तो चलते हैं, मिलते हैं, thank you. And playlist and में दे दूंगा आपको, उस प्लेलिस्ट को भी आप देख लीजिएगा।